गुड इवनिंग आप सभी को, स्वागत है आप सभी का आज के लेक्चर में, जिसमें हम बात करने वाले हैं product and services के बारे में। तो product and services के लगभग 400 क्वेश्चंस हम करने वाले हैं। तो दो पार्ट्स में इसको करेंगे और कल हम करेंगे इसका नेक्स्ट वाला पार्ट। तो आज की वीडियो में लगभग 200 क्वेश्चंस जो है हम कवर करने वाले हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, एक बार आप ऑडियो वीडियो चेक करेंगे, जल्दी से हम क्लास शुरू करेंगे। ठीक है, और एग्ज़ाम के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से आपका एग्ज़ाम हो, सभी की प्रमोशन हो। ठीक है, यही हमारी दुआ रहेगी। तो आप एक बार ऑडियो वीडियो चेक करेंगे, जल्दी से हम क्लास शुरू करेंगे ताकि समय पर इसको ख़त्म किया जा सके और फिर आप बाकी जो अपना रिवीजन करना चाहते हैं वो कर सकें। ठीक है जी, गुड इवनिंग आप सभी को। ठीक है जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास आज की वीडियो का। ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं है, टू के करीब क्वेश्चंस रहने वाले हैं इस वीडियो में। तो उम्मीद करूंगा आज की वीडियो में आपका कोई भी क्वेश्चन जो है वो गलत ना हो। ठीक है जी, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज की वीडियो का, अच्छे से सोच समझ लेने हैं। ठीक है, सबसे पहले नहीं लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके सही होने चाहिए, बहुत ज़्यादा चीज़ मायने रखेगी। Which of the following is not a traditional product, इनमें से कौन सा पारंपरिक उत्पाद नहीं है। ठीक है जी, ऑप्शंस क्या है आपके पास? Parcel post, registered letter, media post या फिर वीपीपी पोस्ट। ठीक है जी, फर्स्ट की सही ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगी? इनमें से कौन सा दो तरह के प्रोडक्ट रहते हैं, एक आपके पास प्रीमियम प्रोडक्ट रहते हैं, दूसरे होते हैं ट्रेडिशनल प्रोडक्ट। तो आज का फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? सी हो जाएगा, मीडिया पोस्ट जो है वो ट्रेडिशनल प्रोडक्ट में नहीं आता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, which of the following is not a premium product, इनमें से कौन सा प्रीमियम उत्पाद नहीं है? Insured post, media post, direct post या फिर लॉजिस्टिक पोस्ट। ठीक है, दो तरह के प्रोडक्ट होते हैं, एक प्रीमियम प्रोडक्ट, दूसरे कौन से रहते हैं आपके पास? ट्रेडिशनल प्रोडक्ट। हमें क्या बताना है इनमें से कौन सा प्रीमियम प्रोडक्ट नहीं है। सेकंड की सही ऑप्शन क्या हो जाएगी आपके पास?
भाई सेकंड की ए ऑप्शन जो है करेक्ट होगी। इंश्योर्ड पोस्ट जो है बीमित डाक प्रीमियम प्रोडक्ट में नहीं आती है, ए ऑप्शन आपके पास करेक्ट हो जाएगी। आगे क्वेश्चन आपके पास, how many types of letter mails, पत्र डाक जो है उसमें कितनी तरह के लेख आ जाते हैं? ठीक है, जो लेटर mail है उसमें कितनी तरह के आर्टिकल शामिल है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? भाई सी आ जाएगा। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए टोटल नंबर ऑफ आर्टिकल्स तब आपका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? दस। उसमें भी दो तरह के रहते हैं, एक आपके पास लेटर mail में आ जाते हैं, दूसरे पार्सल पोस्ट में आ जाते हैं। जो लेटर mail में आ जाते हैं या लेटर पोस्ट में आ जाते हैं उनकी नौ श्रेणियां हैं, और जो पार्सल पोस्ट में आएगा उसकी केवल एक ही श्रेणी। आप इसको भूलेंगे नहीं, कौन सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी? सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Any communication which is enclosed in an envelope and addressed is called as which of the following। कोई भी संचार जो एक लिफाफे में बंद होता है और जिसे संबोधित किया जाता है, यानी कि किसी के पते पर उसको भेजा जाता है, किसी के नाम पर उसको भेजा जाता है, उसको हम क्या कहेंगे? आर्टिकल कहेंगे। Inland letter card, post card या फिर लेटर क्या कहा जाता है, किसकी ये डेफिनेशन है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, जो बी आंसर दे रहे हैं उनका गलत है भाई, डी आ जाएगा। पत्र की अगर डेफिनेशन की बात करेंगे तो ये आ जाएगी, कि इसको ध्यान में रखेंगे। आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। What can be the thickness of an envelopes paper, लिफाफे के कागज़ की मोटाई कितनी हो सकती है? अब कोई भी लेटर आप भेजते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट उसमें डाल के भेजेंगे तो कोई ना कोई एनवलप, कोई ना कोई लिफाफा आप यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे उसी के बारे में पूछा गया है कि जो एनवलप रहता है उसकी मोटाई कितनी होगी, मिनिमम कितनी रहेगी, मैक्सिमम कितनी हो जाएगी। ठीक है जी, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। मिनिमम जो है वो 0.08 मिलीमीटर और मैक्सिमम की बात करें 0.18 मिलीमीटर हो सकती है। important question है, आगे देखते हैं। Insufficiently paid letter is charged on delivery at what rate, अपर्याप्त रूप से भुगतान किए हुए पत्र के वितरण पर किस दर से शुल्क लिया जाएगा? क्या जी ऑप्शंस क्या है आपके पास? At the prepaid rate, at double the prepaid rate, amount of deficiency या फिर double the amount of deficiency. क्या जी करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सिक्स की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? कोई भी पत्र है, आपने आधे अधूरे चार्जेस उसके लिए दिए हैं पोस्टिंग के समय, तो वितरण के समय जो है अभी कमी रहेगी उसके दोगुने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा। A communication which is contained on a sheet of paper with prescribed size and folding is called as which of the following। एक संचार जो निर्धारित आकार और तह के साथ कागज़ की एक शीट पर निहित होता है उसे क्या कहा जाएगा? लेटर कहेंगे, पोस्ट कार्ड कहेंगे, इनलैंड लेटर कार्ड कहेंगे या फिर उसको आर्टिकल कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा?
ठीक है जी, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? सी हो जाएगा। इनलैंड लेटर कार्ड, अंतर्देशीय पत्र कार्ड उसे कहा जाता है, ठीक है। इस तरह से ये रहता है, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से ये रहता है। यहाँ से इसको फोल्ड किया जाता है, ठीक है, तो यहाँ से भी फोल्ड किया जाता है, यहाँ से भी और यहाँ से भी इसको फोल्ड किया जाता है। उसी के ऊपर आपने जो भी संचार है अपना वो लिखना होता है। What can be the maximum weight inland letter card, अंतर्देशीय पत्र कार्ड का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? ग्राम, पाँच ग्राम, दस ग्राम या फिर टू के जी। क्या कोई भी अंतर्देशीय पत्र कार्ड है उसका अधिकतम वजन कितना हो सकता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा। Maximum weight of a inland letter card is five gram, पाँच ग्राम से ज़्यादा का ये नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, dimensions of a post card, कोई भी पोस्ट कार्ड रहेगा उसके आयाम क्या रहेंगे? Twelve by nine centimetre, twelve by nine millimetre, fourteen by eight centimetre या फिर fourteen by nine centimetre. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? जी सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? डी हो जाएगा। फोर्टीन बाई नाइन सेंटीमीटर हो सकता है। और ध्यान में रखना कई बार एग्जाम में क्या दिया होता है, one forty by ninety millimetre, तो वो भी बात आपकी सही ऑप्शन हो जाएगी। सी डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं, open communication on a card of prescribed size is called as which of following. निर्धारित आकार के कार्ड पर खुले संचार को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? मतलब ना ही आप उसको किसी में डाल के भेजेंगे, ना ही उसको फोल्ड किया जाता है, खुली कंडीशन में उसको भेजा जाता है। आपका कम्युनिकेशन जो सामने दिखाई देता है उसको क्या कहेंगे? लेटर कहेंगे। पोस्ट कार्ड कहा जाएगा, इनलैंड लेटर कार्ड या फिर आर्टिकल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? पोस्ट कार्ड उसे कहा जाता है। पोस्ट कार्ड में क्या रहता है, कोई भी फोल्डिंग नहीं होती है, इसको किसी एनवलप में डाल के नहीं भेजा जाता। इस तरह से एक कार्ड रहता है, इसी के ऊपर अपना कम्युनिकेशन लिखेंगे और इसको भेज दिया जाएगा। In mail post card portion next to address is available for advertisement in how many colours. Meghdoot post card में पते के आगे वाला भाग कितने रंगों में विज्ञापन के लिए उपलब्ध रहेगा? एक, दो, तीन या फिर चार। ठीक है, मेघदूत जो पोस्ट कार्ड रहता है उसमें पते के आगे वाला जो भाग है वो कितने रंगों में विज्ञापन के लिए उपलब्ध रहेगा? करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? ठीक है जी, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, फोर कलर्स में अवेलेबल होगा। Book packet can be sent in card form. अब जो बुक पैकेट रहते हैं उनको आप कार्ड के रूप में भेज सकते हैं, जैसे पोस्ट कार्ड भेजा जाता है, एक कार्ड रहता है सिंपल इस तरह का। क्या बुक पैकेट को भी इस तरह से भेजा जा सकता है? ट्रू या फॉल्स? ठीक है जी, बिल्कुल सही बात है, आप भेज सकते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? ए हो जाएगा, ए ऑप्शन आपके पास करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन है आपके पास, what are the charges for printed post card. मुद्रित पोस्ट कार्ड के लिए क्या शुल्क रहते हैं? पाँच रुपये लिए जाएंगे, छः रुपये, दस या फिर दो रुपये।
ठीक है, जो प्रिंटेड पोस्ट कार्ड रहता है उसके लिए कितने चार्जेस लिए जाते हैं? छः रुपये लिए जाते हैं। बी ऑप्शन आपके पास सही आ जाएगी। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, which of the following is true about book packet. Book packet के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? बुक पैकेट में contain newspapers, publications of all kinds, printed music books, cardboard either blank और प्रिंटेड। जो पुस्तक पैकेट रहते हैं उनमें समाचार पत्र हो सकते हैं, सभी प्रकार के प्रकाशन हो सकते हैं, मुद्रित संगीत पुस्तकें हो सकती हो सकते हैं खाली या फिर मुद्रित किए हुए। सेकंड में क्या बोला गया है, बुक पैकेट में कंटेन बिजनेस, कमर्शियल और लीगल डॉक्यूमेंट्स ड्रॉन होली और पार्शली बाई हैंड। तो बुक में पूरी तरह से आंशिक रूप से तैयार किए हुए व्यापार, वाणिज्यिक या कानूनी दस्तावेज शामिल हो सकते हैं। अब भाई जिसको ये वाले क्वेश्चन का आंसर आता है, ठीक है, उसको product and services में कोई सा भी क्वेश्चन देंगे वो आराम से करेगा, ठीक है, उसका गलत हो ही नहीं सकता। बुक पैकेट में contain court summons, notice and similar documents issued by criminal और सिविल कोर्ट। बुक पैकेट में कोर्ट सम्मन हो सकते हैं, नोटिस हो सकते हैं, क्रिमिनल या फिर सिविल कोर्ट द्वारा जारी किए गए इसी तरह के दस्तावेज हो सकते हैं। ठीक है जी, बिल्कुल राहुल जी का आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, इशवाकू रघु बिल्कुल सही है। सही आंसर क्या आएगा? सी आंसर आएगा। बुक पैकेट में कभी भी कोर्ट सम्मन या फिर नोटिस या सिमिलर इस तरह के डॉक्यूमेंट जो क्रिमिनल या सिविल कोर्ट के द्वारा जारी किए जाते हैं, ठीक है, वो नहीं भेजे जा सकते हैं। तो यहाँ पे इसी वाली जो है इसकी सही आंसर हो जाएगा। इस तरह की कोई भी वस्तु को आप बुक पैकेट में नहीं भेज सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। Book packet containing printed books may contain any publication published at, ठीक है, हाँ क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है ये, यहाँ पे कर लेंगे आप नोट ट्रू आएगा, ठीक है, कौन सा सत्य नहीं है, तो सी ऑप्शन जो है आपकी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी, ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा गलत हो गया है, कौन सा सत्य नहीं है, तो ये ध्यान रखना सी ऑप्शन जो है इसकी गलत है, बाकी दोनों ऑप्शन आपके पास करेक्ट हैं। आगे चलते हैं, मुद्रित पुस्तकों वाले बुक पैकेट में नियमित अंतराल पर प्रकाशित होने वाला कोई प्रकाशन हो सकता है, ट्रू या फिर फॉल्स। ठीक है जी, करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? जी, बी आ जाएगा, फॉल्स है, नहीं हो सकता है, ठीक है। ऐसे बुक पैकेट जो कौन से हैं, कंटेनिंग प्रिंटेड बुक्स, जिनमें मुद्रित पुस्तकें हैं, उसमें आप किसी भी तरह का प्रकाशन नहीं भेजेंगे और रेगुलर इंटरवल्स के ऊपर प्रकाशित किया जाता है। बी ऑप्शन आपके पास कॉन्टैक्ट करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, blind literature packet is not exempted from the payment of which fees. नेत्रहीन साहित्य पैकेट जो है उसके बारे में क्या पूछा गया है, कौन से शुल्क से उसे छूट नहीं दी जाती है, postage fees, registration fees, fees for attested copy of receipt या फिर एयरमेल फीस। तो ये तो आसान सा क्वेश्चन है, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी हो जाएगा। हवाई डाक शुल्क जो है आपको ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के लिए भी देने पड़ते हैं, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी।
What can be the maximum weight of a book packet containing periodicals? पत्रिकाओं वाले बुक पैकेट का अधिकतम वजन जो है वो कितना हो सकता है? टू के जी, फाइव के जी, टेन के जी या फिर ट्वेंटी के जी। ठीक है, जो बुक पैकेट रहता है, कौन सा बुक पैकेट बोला गया जिसमें पीरियोडिकल्स या पत्रिकाएं रहेंगी, तो उसका मैक्सिमम वेट जो है वो कितना हो सकता है? फाइव के जी हो सकता है। बी ऑप्शन आपके पास सही हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, What are the air charges on book packet up fifty grams? पचास ग्राम तक के बुक पैकेट के ऊपर जो एयर सरचार्जेस लिए जाएंगे वो कितने लिए जाएंगे? दो रुपये, चार रुपये, पाँच या फिर छः रुपये। ठीक है, बुक पैकेट जो रहते हैं उनके ऊपर पहले पचास ग्राम के लिए जो एयर चार्जेस लिए जाएंगे वो कितने लिए जाएंगे? सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा, दो रुपये लिए जाएंगे। आगे चलते हैं, फिर से यहाँ पे ये वही क्वेश्चन आ गया है कि what can be the maximum size of envelopes of a letter. तो कोई भी पत्र है उसके लिफाफे के न्यूनतम आयाम क्या हो सकते हैं? Ten by twenty centimetre, fourteen by nine centimetre. ठीक है, ये दोनों के लिए एम टी एस और postman दोनों के लिए one forty by ninety millimetre या फिर both B and C. Correct answer क्या आ जाएगा आपके पास? जी, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? डी हो जाएगा। जिन्होंने बी बोला है वो इसको सही कर लेंगे। फोर्टीन बाई नाइन सेंटीमीटर और one forty by ninety millimetre same ही चीज़ है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन है आपके पास, price of an embossed envelope is. एक उभरे हुए लिफाफे की क्या कीमत होती है? पोस्ट ऑफिस में जो एनवलप बेचे जाते हैं डाक वस्तुओं को पोस्ट करने के लिए, उनकी क्या प्राइस रहती है? आप टू फिफ्टी ग्राम्स फोर रुपीज़ होता है बुक पैकेट के लिए, वो रहता है सरफेस के लिए। एयर के लिए जो है वो दो रुपये लिए जाते हैं, इसको भी ध्यान रखना। एयर सरचार्जेस पूछे जाएंगे तो वो अलग रहेंगे, और अगर आपसे पूछा जाए सरफेस के लिए तो वो अलग रहेंगे। दो रुपये, ट्वेंटी टू, टेन रुपीज़ या फाइव रुपीज़। सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। तो जो एनवलप पोस्ट ऑफिस में बेचा जाता है उसके ऊपर पहले से ही एक डाक टिकट उभरी हुई होती है जो कितने की रहती है? पाँच रुपये की रहती है। What are the air charges on first class articles up to first fifty grams? प्रथम श्रेणी की वस्तु पर जो प्रथम श्रेणी के लेख होते हैं उनके ऊपर पहले पचास ग्राम तक के लिए वायु प्रभार कितना लिया जाएगा? दो रुपये लगेंगे, एक रुपया, तीन रुपया या कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। ठीक है, ये भी बहुत आसान है क्योंकि फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स के लिए आपसे कोई भी हवाई चार्जेस नहीं लिए जाएंगे, तो डी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं, no return enclosed in parcel. But if any parcel suspected to contain any written communication that what action will be taken? Parcel में कोई भी लिखित संचार जाना चाहिए, लेकिन यदि किसी पार्सल में कोई लिखित केवल संदेह है तो उसके ऊपर क्या कार्रवाई की जाएगी? Will be return to sender, प्रेषक को वापस कर दिया जाएगा। Will be sent to R L O, will be forwarded to destination for open delivery, या फिर will be detained by post office, डाक घर के द्वारा उसे रोक लिया जाएगा, डिटेन कर लिया जाएगा। करेक्ट आंसर आपके पास क्या हो जाएगा?
जी सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? सी हो जाएगा। ये भी ध्यान रखना, फॉर ओपन डिलीवरी उसके ऊपर लिख के भेजा जाता है, गंतव्य के लिए उसे भेजा जाएगा और गंतव्य ऑफिस में क्या होगा, प्राप्तकर्ता की प्रेजेंस में उसको खोला जाएगा। सी ऑप्शन आपके पास सही आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, बुक पैकेट में कंटेन पेपर मनी, चेक और करेंसी नोट्स। बुक पैकेट में पेपर मनी, चेक या फिर करेंसी नोट जैसी वस्तुएं शामिल हो सकती हैं, ट्रू या फिर फॉल्स। ठीक है जी, करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? आप नहीं भेज सकते हैं तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? बी हो जाएगा। बी ऑप्शन आपके पास करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, what are the charges for Meghdoot post card. Meghdoot post card के लिए कितने शुल्क लिए जाते हैं? पाँच रुपये, दस रुपये, पच्चीस पैसे या फिर दो रुपये। ठीक है जी, ट्वेंटी फोर की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? सी आ जाएगी। मेघदूत पोस्ट कार्ड के लिए ट्वेंटी फाइव पैसे आपसे लिए जाते हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, which of the following is not a premium product. इनमें से कौन सा प्रीमियम प्रोडक्ट में नहीं आता है? Speed post, direct post, media post या फिर पार्सल पोस्ट। ठीक है, प्रीमियम प्रोडक्ट में इनमें से कौन सा नहीं आएगा? सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? ठीक है, डी आ जाएगी भाई, पार्सल पोस्ट नहीं आएगा। ठीक है, पार्सल पोस्ट किसमें आता है? ट्रेडिशनल प्रोडक्ट में आ जाएगा। आगे चलते हैं, what can be the maximum weight of privately manufactured post. निजी तौर पर निर्मित पोस्ट कार्ड का अधिकतम वजन जो है वो कितना हो सकता है? ठीक है, पाँच ग्राम, तीन ग्राम, दो या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में अगर आपको कन्फ्यूजन है कोई बात नहीं, हम अभी हुआ नहीं है उससे पहले मैं आपका क्लियर कर देता हूँ। करेक्ट आंसर इसका कितना आएगा? पाँच ग्राम ही आएगा। ठीक है, पाँच ग्राम आएगा, अपडेटेड है, इसको अभी आपने याद रखना है, पाँच ग्राम है। अगर आपसे एग्जाम में तीन ग्राम और पाँच ग्राम दोनों आते हैं, पाँच ग्राम को आप टिक करेंगे, पाँच ग्राम ना दिखे तो तीन ग्राम को आप टिक कर सकते हैं, कोई बड़ी इशू नहीं है। लेकिन अभी जो इसका करेक्ट आंसर है, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर की बात करें, वो कौन सा होना चाहिए? पाँच ग्राम होगा। ठीक है, इसको आपने अभी क्लियर कर लेना है, एग्जाम में अभी आपने ये गलत नहीं करके आना है। ठीक है जी, आगे चलते हैं, what are the charges for inland letter card. ठीक है जी, अंतर्देशीय पत्र कार्ड के लिए क्या शुल्क लिए जाएंगे? एक रुपया, पाँच रुपये, दो रुपये पचास पैसे या इनमें से कोई भी नहीं। इनलैंड लेटर कार्ड, अंतर्देशीय पत्र कार्ड के लिए कितने शुल्क लिए जाते हैं? ट्वेंटी सेवन की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? बिल्कुल सी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी, दो रुपये पचास पैसे आपसे लिए जाते हैं, यानी कि ढाई रुपये लिए जाएंगे। Post card containing communication recorded by printing, cyclostyling, other mechanical processes एक ऐसा पोस्ट कार्ड जो कैसे तैयार किया जाता है, उसके ऊपर जो संचार है वो मुद्रण के माध्यम से, साइक्लोस्टाइलिंग या अन्य यांत्रिक प्रक्रिया के माध्यम से रिकॉर्ड किया गया, क्या कहेंगे? Meghdoot post card, single post card, reply post card या फिर printed post card. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा, उसको क्या कहा जाएगा? प्रिंटेड पोस्ट कार्ड कहा जाएगा, मुद्रित पोस्ट कार्ड उसे कहा जाता है। डी ऑप्शन आपके पास सही आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following is not a first class article से कौन सा प्रथम श्रेणी का लेख नहीं है? Post card, parcel, inland letter card या फिर लेटर। ठीक है, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? इनमें से कौन सा फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स में नहीं आता है? सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? बी आ जाएगी। ठीक है, पार्सल जो है वो द्वितीय श्रेणी की डाक में आता है, बी ऑप्शन यहाँ पे सही आ जाएगी। बाकी तीनों के तीनों फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स में गिने जाते हैं। A card bearing heading post card में भी बुक पैकेट, एक कार्ड जिसके ऊपर पोस्ट कार्ड शीर्षक लिखा हुआ है उसे बुक पैकेट के रूप में प्रेषित किया जाता है। मान लीजिए यहाँ पे एक आपके पास कार्ड है और इस लिखा हुआ है पोस्ट कार्ड लिखा हुआ है, तो क्या आप इसको बुक पैकेट के रूप में भेज सकते हैं? क्योंकि हमने ऊपर किया कि जो आपके बुक पैकेट रहते हैं उनको कार्ड फॉर्म में भी भेजा जा सकता है, लेकिन अगर इसके ऊपर लिखा हुआ हो तो ऐसी कंडीशन में इसको क्या होगा, बुक पैकेट के रूप में नहीं भेजा जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे बी आ जाएगा। बट पत्र का अधिकतम वजन जो है वो कितना हो सकता है? मोस्टली पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, टू के जी, फाइव के जी, टेन के जी या फिर कोई भी लिमिट नहीं है। तो कोई भी आप पत्र भेजना चाहते हैं अधिकतम कितने के जी तक भेजा जा सकता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? जी बिल्कुल सही आंसर आपके पास ए आ जाएगा। मैक्सिमम जो है टू के जी तक इसको भेजा जा सकता है, ए ऑप्शन आपके पास सही आ जाएगी। Under which scheme all first class mails are given air transmission without any special air surcharges? किस योजना के तहत सभी प्रथम श्रेणी की डाक वस्तुओं को मुफ्त हवाई प्रसारण दिया जाता है? ऑप्शन है आपके पास all free scheme, all in scheme, all up scheme या फिर O I G S. Correct answer क्या हो जाएगा आपके पास? जी बिल्कुल सही आंसर क्या आ जाएगा? ऑल अप स्कीम। भाई ऑल फ्री नहीं है, ये गलत है। क्या आएगा इसका सही आंसर? ऑल अप स्कीम के तहत प्रथम श्रेणी की जितनी भी डाक वस्तुएं रहती हैं उनको मुफ्त हवाई प्रसारण दिया जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। आगे क्वेश्चन है आपके पास, what can be the maximum weight of a book packet? Book packet का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? फाइव के जी, ट्वेंटी, फिफ्टी या फिर सेवन के जी। ठीक है, कोई भी आपके पास बुक पैकेट है उसका अधिकतम वजन कितना हो सकता है? पाँच के जी हो सकता है। सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा। आगे चलते हैं, but can be the maximum length of a parcel? एक पार्सल की अधिकतम लंबाई जो है वो कितनी हो सकती है? One metre, two metre, one point eight zero metre या फिर थ्री मीटर। कोई भी पार्सल है उसकी अधिकतम लंबाई जो है वो कितनी हो सकती है? थर्टी फोर की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी?
जी, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ये आ जाएगा एक पार्सल की अधिकतम लंबाई जो है एक मीटर मैक्सिमम हो सकते हैं, वन पॉइंट एट नहीं है, वो गलत हो जाएगा। ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी। आगे चलते हैं, what are the postage charges on a letter. पत्र के लिए जो डाक शुल्क है वो कैसे लिए जाएंगे? पाँच रुपये प्रति हंड्रेड ग्राम्स, पाँच रुपये पर five hundred grams, ten rupees पर हंड्रेड ग्राम्स या फिर फाइव रुपीज़ पर ट्वेंटी ग्राम्स। ठीक है, अब आपसे अगर पूछ लिया जाए, मान लीजिए आपके पास एक पत्र है, लेटर आप भेजना चाहते हैं, ऑर्डिनरी वो लेटर है, ट्वेंटी फाइव ग्राम उसका वजन है, उसके ऊपर कितने चार्जेस लिए जाएंगे, जल्दी से आप कमेंट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे ठीक है, पाँच रुपये प्रति बीस ग्राम के लिए लिए जाएंगे, तो ट्वेंटी फाइव ग्राम के लिए आपको कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा? ठीक है जी, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बिल्कुल सही आंसर क्या आ जाएगा। अब कैसे लिए जाते हैं? पहले बीस ग्राम से यानी कि एक ग्राम से लेके बीस ग्राम तक अगर आप इसे भेजेंगे आपको पाँच रुपये देने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, बीस ग्राम से लेके अगर चालीस ग्राम के बीच में इसका वजन है तो प्लस इसमें पाँच और ऐड कर लीजिए। उसी तरह से फोर्टी से सिक्सटी ग्राम के बीच है तो पाँच और ऐड कर लेने हैं। इस तरह से आपसे ये चार्जेस लिए जाते हैं। कई बार कैलकुलेट करने के लिए आ जाते हैं तो इसको आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। What are charges for single post card? Single post card के लिए क्या शुल्क लिए जाते हैं? दस रुपये, पाँच रुपये, एक रुपये लिया जाएगा या फिर पचास पैसे लिए जाएंगे सिंगल पोस्ट कार्ड के लिए। ठीक है जी, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? सिंगल पोस्ट कार्ड के लिए जो चार्जेस लिए जाते हैं पचास पैसे लिए जाते हैं, तो सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? डी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, what are the charges for competition post card. ठीक है, जो प्रतियोगिता पोस्ट कार्ड होता है, ठीक है, किसी भी माध्यम से कोई प्रतियोगिता आयोजित की जानी है तो उसके लिए कंपटीशन पोस्ट कार्ड का यूज़ किया जाता है, तो उसके लिए कितने चार्जेस रहते हैं? पाँच रुपये, छः रुपये, दस रुपये, फिर पच्चीस पैसे। सही आंसर क्या आएगा आपके पास? थर्टी सेवन की सही ऑप्शन क्या हो जाएगी? सी हो जाएगी। दस रुपये आपसे लिए जाएंगे कंपटीशन पोस्ट कार्ड के लिए। आगे चलते हैं, in which of the following there is no secrecy of contents. निम्नलिखित में से किसमें सामग्री की कोई भी गोपनीयता नहीं रहती है? Inland letter card, insured article, post card या फिर स्पीड पोस्ट। इनमें से किसमें है सामग्री, मतलब जो भी आप संचार अपना भेजना चाहते हैं उसकी कोई सीक्रेसी नहीं रहेगी, उसको कोई भी पढ़ पाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? सी हो जाएगा। पोस्ट कार्ड जो रहता है, हमने ऊपर किया कि पोस्ट कार्ड क्या रहता है, एक सिंपल सा कार्ड रहता है जिसके ऊपर अपना कोई भी कम्युनिकेशन आप लिख के भेज सकते हैं। सी ऑप्शन यहाँ पे सही आ जाएगी। Post card are used for transmission within India only. Post card का उपयोग केवल भारत में प्रसारण के लिए किया जा सकता है। फॉल्स है या फिर ट्रू है? क्या सही ऑप्शन क्या हो जाएगी आपके पास?
जी सही आंसर क्या आएगा आपके पास? बी आ जाएगा, बिल्कुल सही बात है। पोस्ट कार्ड का उपयोग केवल आप भारत में अपना संचार भेजने के लिए उपयोग कर सकते हैं। बी ऑप्शन सही आ जाएगी। आगे चलते हैं, करेंसी नोट्स, ठीक है, अभी पिछली वीडियो में भी मैंने क्लियर किया था, आज फिर से आपको ये क्लियर कर दूंगा। करेंसी नोट जो है can be insured up to which value, मुद्रा नोट जो है उनको किस सीमा तक बीमित करके आप भेज सकते हैं? एक लाख रुपए, बीस हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये या फिर पंद्रह हज़ार रुपये। ठीक है, जिन्होंने फोर्टियथ का ए बोला है उनका गलत है भाई। करेंसी नोट जो है वो बीस हज़ार रुपये तक, ठीक है। इसके अलावा गोल्ड कॉइन है, गोल्ड बुलियन है, ठीक है, या फिर गोल्ड ऑर्नामेंट्स है, ज्वेलरी है, इस तरह की कोई भी आप डाक वस्तु भेजना चाहते हैं एक लाख रुपए तक की उसकी इंश्योरेंस करके आप उसको भेज सकते हैं। लेकिन करेंसी नोट जो है वो मैक्सिमम आप ट्वेंटी थाउजेंड तक भेज पाएंगे। सही ऑप्शन क्या आ जाएगी? बी आ जाएगी। आगे चलते हैं, no written printed communication enclosed in blind literature packet अंध साहित्य पैकेट में कोई भी लिखित या मुद्रित संचार संलग्न नहीं होना चाहिए, ट्रू या फिर फॉल्स। ठीक है जी, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा, बिल्कुल सत्य है। ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट में कभी भी कोई रिटर्न कम्युनिकेशन या फिर मुद्रित संचार आप नहीं भेज सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास, there is no closure allowed in inland letter card, अंत पत्र कार्ड में क्लोजर की अनुमति नहीं है, ट्रू या फिर फॉल्स। ठीक है, फोर्टी टू की से ऑप्शन आपके पास आ जाएगी। ठीक है, इनलैंड लेटर कार्ड हमने ऊपर भी किया, ठीक है, इसमें क्या रहता है, एक निर्धारित आकार का उसमें पेज रहता है और उसको फोल्ड किया जाता है, ठीक है, गोंद लगा के उसको बंद करके भेज दिया जाता है, उसको किसी भी आप और एनवलप में डाल के नहीं भेजेंगे। तो सही आंसर क्या आएगा आपके पास? ये आ जाएगा, बिल्कुल सत्य है। इनलैंड लेटर कार्ड को आप कभी भी किसी एनवलप में या फिर किसी और तरह के क्लोजर में डाल के नहीं भेज सकते हैं। आगे क्वेश्चन है आपके पास, What can be the maximum weight of a pattern and sample packet? Pattern और नमूना पैकेट का अधिकतम वजन जो है वो कितना हो सकता है? फाइव के जी, सेवन के जी, थ्री के जी या फिर टू के जी। ठीक है, ये most important question है क्योंकि पैकेट के बारे में जब भी करते हैं तो मोस्टली जो है फाइव के जी वेट रहता है, लेकिन जो पैटर्न और सैम्पल पैकेट है उसका वजन कितना होगा? टू के जी होगा। भाई डी ऑप्शन जो है करेक्ट आ जाएगी। ठीक है, कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी? डी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, but is the registration fees for a blind literature packet, अंध साहित्य पैकेट के लिए पंजीकरण शुल्क क्या लिया जाएगा? Seventeen rupees, twenty two rupees, three rupees या फिर कोई भी चार्जेस आपको नहीं देने पड़ेंगे। ठीक है, कुछ यहाँ पे ए आंसर बता रहे हैं, उनका बिल्कुल गलत है। सही आंसर क्या आ जाएगा? हमने ऊपर भी अभी क्वेश्चन किया कि ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के लिए आपको कोई भी पंजीकरण शुल्क नहीं देना होता है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? डी हो जाएगा। भाई सेवनटीन रुपीज़ नहीं लगेंगे, कोई भी चार्जेस आपको नहीं देने पड़ेंगे।
What are the postage charges taken on a book packet of weight 500 grams containing printed books? मुद्रित पुस्तकों वाले बुक पैकेट के लिए कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा अगर उसका वजन जो है वो कितना है 500 ग्राम्स है? पचास रुपये, पाँच रुपये, उन्नीस रुपये या फिर ट्वेंटी टू रुपीज़। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ठीक है भाई, प्राइवेट पोस्ट कार्ड हो या फिर वो आपके पास पोस्ट ऑफिस द्वारा जारी किया गया हो, उसके लिए जो डायमेंशंस रहती हैं वो सेम रहती हैं, ठीक है, वही फोर्टीन बाई नाइन वाली, ठीक है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, क्योंकि यहाँ पे पाँच रुपये लिए जाएंगे, कैसे लिए जाएंगे, पर हंड्रेड ग्राम्स के लिए आपको एक रुपये का भुगतान करना पड़ेगा, एक रुपये आपको देना पड़ेगा प्रति सौ ग्राम के लिए, तो पाँच सौ ग्राम के लिए कितना देना पड़ेगा, पाँच रुपये देने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, registered newspaper should be registered in office of superintendent of area it is to be published. ठीक है, जो समाचार पत्र हैं कोई भी प्रकाशित करना चाहते हैं, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर जो होते हैं उनको भेजना चाहते हैं, तो इसमें क्या रहता है, वो पंजीकृत समाचार पत्र जो है जिस स्थान पर उसे प्रकाशित किया जाना है वो वहाँ के जो सुपरिटेंडेंट रहेगा उसके कार्यालय में उसको पंजीकृत करवाना पड़ता है। What are the charges for registration, और इस पंजीकरण के लिए कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा, three seventy five, one fifty, two hundred या फिर कोई भी चार्जेस आपको नहीं देने पड़ेंगे। जी सही आंसर क्या आएगा आपके पास, डी आ जाएगा, किसी भी तरह के चार्जेस का आपको भुगतान नहीं करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, what are the charges on parcel for every additional 500 grams above 500 grams. 500 ग्राम से अधिक प्रत्येक अतिरिक्त 500 ग्राम्स के लिए आपको कितने शुल्क देने पड़ेंगे किसी भी पार्सल के लिए, 19, 22, 15 या फिर 16। ठीक है, अब यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए आपके पास एक पार्सल है जिसका वजन कितना है, 1200 ग्राम्स है। अब बताइए उसके ऊपर कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा। कोई भी पार्सल जिसका वजन 1200 ग्राम है उसके लिए आपको कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा। ठीक है, किस तरह से हम इस वाले क्वेश्चन को करेंगे, कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा पहले 500 ग्राम के लिए। अब इसके कितने पार्ट्स बन जाएंगे, ठीक है, इसके पार्ट्स बनाएंगे सबसे पहले तो कितने ग्राम दे रखा है, 1200 ग्राम दे रखा है। अब यहाँ पे इसके कैसे पार्ट्स बनेंगे, 500 का एक पार्ट्स बन गया, ठीक है जी। आगे चलते हैं, 500 का दूसरा पार्ट्स बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, एक 200 का पार्ट बन जाएगा। अब पहले 500 ग्राम के लिए आपको देने पड़ते हैं उन्नीस रुपये, ठीक है। उसके बाद जितने भी 500 ग्राम आएंगे या उसका पार्ट आएगा उसके लिए आपको कितने देने पड़ेंगे, सोलह रुपये देने पड़ेंगे। तो इस वाले 500 ग्राम के लिए सोलह रुपये आ जाएंगे और उसके पार्ट आगे मतलब 500 जो है, 200 जो है वो भी 500 का आगे पार्ट आ जाएगा, तो उसके लिए फिर से आपको सिक्सटीन रुपीज़ का भुगतान करना पड़ेगा। सोलह सोलह बत्तीस और उन्नीस जो भी बनेगा उसके उतने चार्जेस। पार्सल अगर आप उसको लेटर बॉक्स में पोस्ट करना चाहेगा, ठीक है, और हाँ अब ऊपर वाले क्वेश्चन में अगर रजिस्टर्ड पार्सल की बात की जाएगी तो रजिस्ट्रेशन चार्जेस जो है वो सेवेंटी रुपीज़ अलग से लगेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया लेटर बॉक्स में पोस्ट किए गए किसी भी पार्सल को क्या माना जाता है, पंजीकृत पार्सल माना जाता है। अब मान लीजिए मैंने कोई पार्सल भेजना है, ठीक है, अब मैं पोस्ट ऑफिस में जाके उसको रजिस्टर्ड करवाऊंगा, पंजीकृत करवाऊंगा, मुझे एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे। अब मेरे पास क्या ऑप्शन आ गई कि मैंने लेटर बॉक्स में उसको डाल दिया तो उसको रजिस्टर्ड पार्सल मान लिया जाएगा। अब मैंने कोई चार्जेस भी नहीं दिए फिर भी उसको रजिस्टर्ड पार्सल मान लिया गया, तो लेटर बॉक्स में पोस्ट करना उसको बढ़िया रहेगा, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता, अगर आप उसको पार्सल को लेटर बॉक्स में पोस्ट कर देते हैं तो वहाँ से लेटर बॉक्स से उसको निकाला जाता है, रजिस्ट्रेशन PA को उसे सौंपा जाएगा, ठीक है, पंजीकरण सहायक को उसे सौंपा जाता है, रजिस्ट्रेशन PA उसका पंजीकरण करता है और जो भी चार्जेस ड्यू रहते हैं वो किसको देने पड़ते हैं, एड्रेसी को देने पड़ते हैं। एड्रेसी उस पार्सल का वितरण नहीं लेना चाहता है, फिर वो पार्सल को सेंडर को देने पड़ते हैं। तो इस तरह से ये प्रोसेस रहता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन है आपके पास, what are the charges for book packet containing periodicals, ठीक है, containing periodicals weighing up to 100 grams and have value up to 20 rupees, ठीक है। कोई भी पार्सल, एक कंफ्यूजन है, कोई भी पार्सल अगर 4 केजी से कम है तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन कंपलसरी नहीं होती है, लेकिन अगर आप उसको लेटर बॉक्स में डालेंगे तब वही उसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो की ही जाएगी, ठीक है, तब रजिस्ट्रेशन PA उसका पंजीकरण कर ही देगा, चाहे वो 1 केजी का है चाहे वो 10 केजी का है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, तो ऐसे बुक पैकेट जिनमें पीरियोडिकल्स रहते हैं, पत्रिकाएं रहती हैं, उनके लिए जो चार्जेस लिए जाते हैं वो कैसे लिए जाते हैं, depends upon weight and value, उनके वजन और उनकी वैल्यू के अकॉर्डिंग लिए जाते हैं। 49 की सही ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगी जी, ए हो जाएगी, 2 रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे, ठीक है भाई। इसको एक्सप्लेन करने वाला इसमें कुछ भी नहीं है, एक चार्ट है जो आपको याद करना पड़ेगा, उसमें वेट दे रखा है, साथ में एक साइड को वैल्यू दे रखी है, वो आपको याद करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसमें समझने वाला कुछ भी नहीं है, वो याद करने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, what can be the maximum weight of a parcel which is sent from a SO and to a branch post office. एक पार्सल जिसे उप डाकघर से शाखा डाकघर के लिए संबोधित किया जाता है उसका अधिकतम वजन कितना हो सकता है, 20 केजी, 50 केजी, 100 केजी या फिर 10 केजी। ठीक है जी, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे, डी आ जाएगा, 10 केजी जो है उसका मैक्सिमम वेट हो सकता है। आगे चलते हैं, registered newspaper consist wholly consist only political news without advertisement. जो पंजीकृत समाचार पत्र रहते हैं उसमें बिना किसी विज्ञापन के केवल राजनीतिक समाचार पत्र ही समाचार ही होंगे, ट्रू या फिर फॉल्स। क्या जो रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर भेजा जाता है उसमें केवल राजनीतिक समाचार होंगे, कोई भी विज्ञापन नहीं होगा। सही आंसर क्या ठीक है, 51 की सही ऑप्शन क्या आएगी भाई, बी आ जाएगी, फॉल्स है। उसमें क्या रहती है, एडवर्टाइजमेंट के साथ पॉलिटिकल न्यूज़ भी होती है, अदर न्यूज़ भी हो सकती हैं, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट के बिना भी हो सकती हैं। तो इसका सही आंसर क्या, ठीक है, ऑप्शंस क्या है, टू के जी, सेवन के जी, फाइव के जी या फिर टेन के जी। ठीक है जी, सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। सेवन के जी जो है मैक्सिमम किसी भी ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट का वजन हो सकता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, but are the air surcharges for a blind literature packet. अंध साहित्य पैकेट के लिए हवाई अधिभार जो है वो कितना लिया जाएगा, कोई भी चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे, सेवनटीन रुपीज़ ट्वेंटी टू या फिर same as for book packet. ठीक है, 53 की सही ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगी। ठीक है, कुछ यहाँ पे ज़ीरो भी बता रहे हैं, उनका गलत है भाई। हमने ऊपर क्वेश्चन किया कि ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के लिए बाकी कोई चार्जेस आपको नहीं देने पड़ेंगे, लेकिन उसके लिए जो हवाई अधिभार बनता है, एयर सरचार्जेस बनते हैं, उनका भुगतान आपको करना पड़ेगा। सही ऑप्शन क्या आ जाएगी, डी आ जाएगी। और कैसे देने पड़ेंगे एयर सरचार्जेस आपको, जितने बुक पैकेट के ऊपर लिए जाते हैं। डी ऑप्शन आपके पास करेक्ट हो जाएगी। आगे क्वेश्चन आपके पास, but can be the maximum weight of a parcel. एक पार्सल अगर नॉर्मल पूछा जाएगा, कुछ भी नहीं बोला गया, सिर्फ बोला गया पार्सल, पार्सल का अधिकतम वजन जो है वो कितना हो सकता है, तो आपने समझ लेना कि कोई भी पार्सल आप बुक करेंगे मैक्सिमम कितने वेट तक किया जा सकता है, चाहे वो रजिस्टर्ड है, ठीक है, चाहे वो अनरजिस्टर्ड है, कैसा भी है, मैक्सिमम आप उसको कितने तक बुक कर पाएंगे। सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा, ट्वेंटी के जी। ठीक है, कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी, बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। But is the redirection fees of a parcel, parcel का जो पुनर्निर्देशन शुल्क है वो क्या होगा, free of charge equal to postage charge charges paid at first time with half the prepaid rate, या इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, कोई भी पार्सल है उसके पुनर्निर्देशन शुल्क के रूप में आपसे कितने चार्जेस लिए जाते हैं। ठीक है, जिससे आंसर क्या आएगा आपके पास, यहाँ से आएगा with half the prepaid rate, जो पहले आपने चार्जेस दिए थे उसको पोस्ट करने के लिए उसके आधे चार्जेस आपको फिर से देने पड़ेंगे उसकी रिडायरेक्शन के लिए। आगे चलते हैं, important question है, minimum number of copies of registered newspaper to be posting at a time. एक ही बार में पोस्ट करने के लिए पंजीकृत समाचार पत्रों की कम से कम कितनी प्रतियां होनी चाहिए, कितनी कॉपीज होनी चाहिए, पचास, सौ, टेन या फिर फाइव हंड्रेड। अब इन दोनों में वन हंड्रेड और फाइव हंड्रेड में आप कंफ्यूज होते हैं तो अभी आपका कंफ्यूजन दूर भी कर देंगे। सही आंसर क्या आएगा आपके पास, ठीक है, एक आपने स्कीम सुनी होगी pre payment of postage in cash, ठीक है, pre payment of postage in cash वाली योजना या सर्विस जो आपने सुनी होगी। अब इसमें क्या रहेगा, pre payment of postage in cash वाली सर्विस के अंडर आप इसको पोस्ट करेंगे तो मिनिमम जो है फाइव हंड्रेड कॉपीज आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नॉर्मल आपसे पूछा जाएगा कि एक बार में पंजीकृत समाचार पत्र आपके पास कितने होने चाहिए पोस्ट करने के लिए, तो उसका जो सही आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, वन हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। Without pre payment of postage in cash वाली सुविधा के अंडर करेंगे, फाइव हंड्रेड कॉपीज होनी चाहिए। नॉर्मल कर रहे हैं तो आपके पास कम से कम वन हंड्रेड कॉपीज होनी चाहिए। और इसमें एक और टर्म आती है पचास पचास वाली, ठीक है, पचास कॉपीज़, पचास कॉपीज़ नहीं, यहाँ पे क्या आएगा इसमें, क्योंकि आपको क्या देना पड़ता है, पहले से जो ग्राहक हैं उनकी एक सूची देनी पड़ती है, ठीक है, और उस सूची में कम से कम कितने व्यक्ति शामिल होने चाहिए, पचास, ठीक है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे चलते हैं, maximum weight of a registered newspaper. अब यहाँ पे टू के जी या फाइव के जी होगा, इसमें जो भी कंफ्यूज है आपका भी दूर कर देंगे। पंजीकृत पत्र का अधिकतम वजन जो है वो कितना हो सकता है, फाइव K G, two K G, three K G या फोर के जी। ठीक है जी, फिफ्टी सेवन की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, मैंने हर जगह ये आपको स्टेटस में डाल के भी बताया था, ग्रुप में भी शेयर किया था, इसको आप सही करेंगे, करेक्ट आंसर क्या आएगा, ए आ जाएगा फाइव के जी। जब आप PA की तैयारी करेंगे तो फॉरेन के लिए जब हम करेंगे post office guide part two वगैरह, तो उसमें आपके पास भी फिर भी आएगा रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर, वहाँ पे जो लिमिट रहेगी वो टू के जी रहती है, ठीक है। फॉरेन के लिए आप भेजेंगे रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर का मैक्सिमम वेट टू के जी, और वहीं पे इनलैंड की बात करेंगे तो उसमें फाइव के जी हो जाएगा, तो इसको आप ध्यान रखेंगे, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी, ठीक है। और हमने ऊपर भी क्या पीरियोडिकल्स वाला, पत्रिका वाला, ऐसा बुक पैकेट जिसमें पत्रिकाएं रहती हैं, पीरियोडिकल्स या पत्रिकाएं, ठीक है, वो रहती हैं, तो उसका भी मैक्सिमम वेट कितना हो जाएगा, फाइव के जी हो जाएगा। आगे चलते हैं, which kind of contents may be sent in blind literature packet. अंध साहित्य पैकेट में किस तरह की सामग्री जो है वो भेजी जा सकती है। ऑप्शंस क्या है आपके पास, paper of any kind, periodicals, books या फिर all of the above if impressed in Braille. Correct answer क्या हो जाएगा, ठीक है जी, सही आंसर क्या आएगा आपके पास, डी आ जाएगा। इन सभी को आप भेज सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना वो ब्रेल लिपि में छपे होने चाहिए तभी आप भेज पाएंगे, अन्यथा हमने ऊपर किया कि कोई भी आप लिखित या प्रिंटेड जो संचार है उसको ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट में नहीं भेज सकते हैं। रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर be published at intervals of not more than how many days. जो पंजीकृत समाचार पत्र होता है कम से कम कितने दिनों के अंतराल पर बड़ी संख्या में प्रकाशित किया जाना चाहिए, एक बीस दिन, इकतीस दिन या फिर ट्वेंटी फाइव डेज। ठीक है जी, सही आंसर क्या आ जाएगा, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर जो है should be published at intervals of not more than thirty one days. तो सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, सी आ जाएगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, which covers all risk in course of transmission, जो प्रसारण के दौरान सभी जोखिमों को कवर करता है, रजिस्ट्रेशन करेगी, इंश्योरेंस करेगी, बोथ ऑफ the above या इनमें से कोई भी नहीं।
ठीक है, which of the following covers all risk in course of transmission, प्रसारण के दौरान सभी जोखिमों को कौन कवर करता है? सही आंसर क्या आएगा भाई? सी नहीं आएगा, कौन सा आएगा? बी आएगा। इंश्योरेंस करती है, पंजीकरण नहीं करता है। क्या रजिस्टर्ड आप आर्टिकल भेजते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि रास्ते में जितने भी जोखिम होंगे वो उन सभी को कवर करेगा। आपका आर्टिकल गुम भी हो सकता है, आपको मुआवजे के रूप में पता है वन हंड्रेड रुपीज़ मिलेंगे, लेकिन इंश्योरेंस आपने करवाई होगी, जितने के लिए इंश्योरेंस करवाई होगी उतने आपको वहाँ पे मुआवजे के रूप में भुगतान किया जाएगा। Which articles can be insured, कौन से लेखों का बीमा किया जा सकता है? Registered articles, registered parcel, VP registered parcel या फिर ऑल ऑफ द अबव. ठीक है, कौन से लेखों का बीमा जो है वो किया जा सकता। ठीक है जी, सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। इन सभी के इंश्योरेंस जो है वो की जा सकती है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, which post office can do the insurance of articles, कौन सी डाक, ठीक है, तो लेखों का बीमा जो है कौन सा डाकघर कर सकता है? Branch office, head office, sub office या फिर ऑल ऑफ द अबव. ठीक है भाई, विदाउट रजिस्ट्रेशन आप उसकी इंश्योरेंस नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने अकेली रजिस्ट्रेशन की है तो वो इंश्योरेंस वो कवर नहीं करेगी जोखिमों को, लेकिन उसकी इंश्योरेंस की होगी साथ में तभी कवर करेगी। ठीक है, और रजिस्टर्ड आर्टिकल जो है वो सभी जोखिमों को कवर नहीं करेंगे, लेकिन ऑल इंश्योर्ड आर्टिकल जो है वो सभी रिस्क जो है उनको कवर करते हैं। तो कौन सा डाकघर जो है वो लेखों का बीमा कर सकता है? सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। सभी डाकघरों के द्वारा लेखों का बीमा किया जाता है, फिर चाहे वो ब्रांच पोस्ट ऑफिस ही क्यों ना हो। Limit of insurance in BOIs, शाखा डाकघरों में लेखों का बीमा किस सीमा तक किया जा सकता है? Six hundred rupees, five hundred rupees, five thousand rupees या फिर वन थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, शाखा डाकघरों में लेखों का बीमा जो है वो किस सीमा तक किया जा सकता है? सही आंसर क्या आएगा आपके पास? ए आ जाएगा, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ तक किया जा सकता है। आगे चलते हैं, इंश्योरेंस वैल्यू जो बीमा मूल्य है वो कितना होना चाहिए? ठीक है, less than the real value, more than real value, equal to real value या फिर मे बी एनीथिंग, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? ठीक है, सही आंसर क्या आएगा आपके पास? सी आ जाएगा। ठीक है, इक्वल टू रियल वैल्यू, वास्तविक मूल्य के लिए आपको इंश्योरेंस करनी चाहिए। ठीक है, जो भी आपने कंटेंट भेजना है, जो भी सामग्री भेजनी है, उसकी जो वैल्यू रहती है उसके अकॉर्डिंग आपको इंश्योरेंस करनी चाहिए, बीमा करना चाहिए। आगे चलते हैं, designed to meet requirements of who wish to pay for articles sent to them at the time of receipt of articles or bill। निम्नलिखित में से क्या उन व्यक्तियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए डिज़ाइन किया गया या बिल की प्राप्ति के समय उनके लिए भुगतान करना चाहते हो? E post, VP post, speed post या फिर इंश्योर्ड पोस्ट।
ठीक है, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? तो पहले भी एक live class की थी, उसमें भी मैंने बताया था, एक आपके पास क्या रहती है, वीपी पोस्ट रहती है, एक सीओडी पोस्ट रहती है, ठीक है। उसमें भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि जो वीपी पोस्ट रहती है इसमें हमेशा किसको प्रेफरेंस दी जाती है, एड्रेसी को प्रेफरेंस दी जाती है, और सीओडी में किसको प्रेफरेंस दी जाती है, सेंडर को प्रेफरेंस दी जाती है, ठीक है। तो वीपी जब भी भेजी जाएगी तो उसके लिए क्या चाहिए होता है, एक आदेश चाहिए होता है, ठीक है। जो एड्रेसी रहता है, प्राप्त करता रहता है, उससे आपको एक प्रमाणित आदेश की आवश्यकता होती है, तभी आप इस आर्टिकल को भेज पाएंगे। तो 65 की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, बी आ जाएगी, वीपी पोस्ट इनके लिए बनाई गई है। आगे चलते हैं, VP service payment sent to sender through, VP सेवा में प्रेषक को जो भुगतान है वो कैसे किया जाता है, ई पोस्ट के माध्यम से, मनी ऑर्डर के माध्यम से, ई पेमेंट या फिर ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, सही आंसर क्या आ जाएगा, वीपी पोस्ट जो है कैसे किया जाता है, ठीक है, तो वैल्यू पेबल मनी ऑर्डर के माध्यम से, वीपी मनी ऑर्डर के माध्यम से। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा। आगे चलते हैं, what is the late fees on an registered article, पंजीकृत लेख पर जो विलंब शुल्क है वो कितना लिया जाएगा, टू रुपीज़, फाइव रुपीज़, थ्री रुपीज़ या फिर सेवन रुपीज़। ठीक है, रजिस्टर्ड आर्टिकल है उसके लिए विलंब शुल्क कितना लिया जाएगा, पंजीकृत लेख के लिए तीन रुपये, भाई तीन रुपये लिए जाएंगे, ठीक है, जिन्होंने दो दिया उनका गलत है। अनरजिस्टर्ड आर्टिकल के लिए दो रुपये और रजिस्टर्ड आर्टिकल के लिए कितने लिए जाएंगे, तीन रुपये लिए जाएंगे। आगे चलते हैं, what is the fees for registration, पंजीकरण के लिए कितना शुल्क लिया जाएगा। अब आपके पास क्या है, एक लेटर है और लेटर का वजन कितना है, पचास ग्राम है। आप उसको एज ए रजिस्टर्ड आर्टिकल भेजना चाहते हैं, कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा। पचास ग्राम के पंजीकृत लेख के लिए भुगतान किए जाने वाले डाक शुल्क क्या रहेंगे। ठीक है जी, सही आंसर क्या आएगा आपके पास, पचास ग्राम वाले पत्र के लिए आपको कितने पंजीकरण शुल्क जो है वो देने पड़ेंगे। ठीक है, सही आंसर क्या आएगा, पचास ग्राम का एक पत्र है उसके लिए आपको टोटल कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसमें देखिए पहले आपके पास हमने ऊपर कर लिया क्योंकि ये लेटर वाली श्रेणी में है, तो लेटर वाली श्रेणी के लिए हमने कर लिया कि प्रत्येक बीस ग्राम के लिए आपको पाँच पाँच रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। तो पाँच रुपये पहले बीस ग्राम के लिए, उसके बाद फिर से बीस ग्राम के लिए पाँच रुपये और दस ग्राम आगे बच गए उसके लिए भी पाँच रुपये, टोटल कितने हो जाएंगे पंद्रह रुपये, प्लस उसमें क्योंकि रजिस्टर्ड आर्टिकल है तो पंजीकरण शुल्क आपको देना पड़ेगा, तो सात और पाँच कितने हो जाएंगे बारह, और यहाँ पे कितने आ जाएंगे थर्टी टू। ठीक है, तो कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा आपको, थर्टी टू रुपीज़ का करना पड़ेगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, but is the fees for attested copy of addressee's receipt.
ठीक है, क्या पूछा गया है? प्राप्तकर्ता की रसीद की सत्यापित प्रति के लिए शुल्क जो है वो कितना लिया जाएगा? तीन रुपये, दस रुपये, पाँच रुपये या फिर दो रुपये। ठीक है, अभी ये क्या चीज़ हो जाएगी? Attested copy of addresses receipt, प्राप्तकर्ता की रसीद की सत्यापित प्रति। अब जब भी रजिस्टर्ड आर्टिकल भेजा जाता है तो प्राप्तकर्ता को उसके लिए क्या करना पड़ता है? एक रसीद के ऊपर हस्ताक्षर करने होते हैं। अगर सेंडर चाहता है प्राप्तकर्ता ने जिस रसीद के ऊपर हस्ताक्षर किए हैं मुझे उसकी एग्जैक्ट कॉपी चाहिए, ठीक है, आपको चार्जेस देने पड़ते हैं। और कैसे देने पड़ते हैं? In the form of postage stamps, डाक टिकटों के रूप में। और कितने देने पड़ते हैं? दो रुपये देने पड़ते हैं। कौन सी ऑप्शन सी आ जाएगी? डी ऑप्शन सही आ जाएगी। आगे चलते हैं, what is the fees for acknowledgement. Acknowledgement के लिए कितने चार्जेस लिए जाते हैं? अब यहाँ पे मान लेते हैं आपके पास 75 ग्राम का एक रजिस्टर्ड आर्टिकल है, 75 ग्राम के पंजीकृत लेख के लिए जिसके साथ एक्नॉलेजमेंट भी लगी हुई है, ठीक है, जिसके साथ एक्नॉलेजमेंट भी लगी हुई है, उसके लिए आपको टोटल कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा? ठीक है, कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा? ऐसा आर्टिकल जिसका वजन कितना है, 75 ग्राम है, साथ में उसकी एक्नॉलेजमेंट भी लगी हुई है। कैसे बनेंगे? पहले 20 ग्राम के लिए कितने हो जाएंगे? पाँच रुपये, ठीक है, 20 से लेके 40 तक के लिए पाँच रुपये, 40 से लेके 60 तक पाँच रुपये, 60 से लेके उसके बाद 75 है, ठीक है, तो 60 से लेके 80 के बीच में अगर होगा पाँच रुपये और देने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, क्योंकि ये रजिस्टर्ड आर्टिकल है, साथ में कितने आ जाएंगे? सेवनटीन रुपीज़। उसके बाद और क्या आ जाएगा आपके पास? एक्नॉलेजमेंट के तीन रुपये। कितना हो जाएगा? दस, पंद्रह और बीस हो जाएगा। बीस और बीस कितने हो जाएंगे? चालीस हो जाएंगे, ठीक है। तो टोटल कितने चार्जेस बन जाएंगे आपके पास यहाँ पे? फोर्टी रुपीज़ बन जाए। भाई फोर्टी फाइव कैसे आ गया? फोर्टी रुपीज़ बनेंगे, ठीक है, चालीस रुपये बन जाएंगे। तो इस तरह से आपने ये चार्जेस निकालने हैं। यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, what is the fees for of insurance up to two hundred I N R. दो सौ I N R तक के लिए जो बीमा शुल्क है वो कितना लिया जाएगा? ठीक है, छः रुपये, दस रुपये, बीस रुपये या फिर ट्वेंटी टू रुपीज़। सेवेंटी वन की सही ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगी? ठीक है, चलिए यहाँ पे भी एग्जांपल लेते हैं। पचास ग्राम तक के लिए, ठीक है, पचास ग्राम का आपके पास एक आर्टिकल आप भेजना चाहते हैं, ठीक है, मतलब वो लेटर है, ठीक है, पत्र आप भेजना चाहते हैं, लेटर आप भेजना चाहते हैं, और कैसे भेजना चाहते हैं? इंश्योरेंस उसकी करके भेजना चाहते हैं, और दो सौ रुपये के लिए उसकी इंश्योरेंस आपने करनी है। आपको बताना है यहाँ पे कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा। क्या पचास ग्राम के पत्र के लिए दो सौ रुपये तक आप उसकी इंश्योरेंस करना चाहते हैं, कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा?
इसका जी करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? चलिए इसको भी समझते हैं। सबसे पहले आपने जो है, क्योंकि अब कोई भी अब सिंपल पूछा जाएगा ना इंश्योर्ड आर्टिकल, तब भी आपने ये समझ लेना इसकी जो रजिस्ट्रेशन है, इसका जो पंजीकरण है वो कंपलसरी है, क्योंकि इंश्योरेंस तभी होगी जब पहले आप उसकी रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन वाले चार्जेस जो बिल्कुल कंपलसरी है वो देने पड़ेंगे सेवनटीन रुपीज़। आगे चलते हैं, उसके लिए जो पोस्टेज चार्जेस हैं, क्या according to the class of the article, किस तरह की श्रेणी का आप लेख भेज रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, आप लेटर भेज रहे हैं उसके अकॉर्डिंग लगेंगे, पार्सल भेज रहे हैं उसके अकॉर्डिंग लगेंगे, मतलब कि जो श्रेणी का लेख है उसके वजन के अकॉर्डिंग चार्जेस लगेंगे। अब लेटर भेज रहे हैं तो 50 ग्राम के लिए कितने हो जाएंगे, पहले आपके 20 ग्राम के लिए 5, फिर उसके बाद 5 और उसके बाद फिर से 5, तो कितने हो जाएंगे, 15 रुपये हो जाएंगे। आगे चलते हैं, क्योंकि 200 रुपये तक आपने उसकी इंश्योरेंस करनी है तो इसमें 10 रुपये और जोड़ लेने हैं, ठीक है जी। तो ये टोटल आपके पास चार्जेस बन जाएंगे, तो इनको हम कैलकुलेट कर लेंगे कितने हो जाएंगे, 25 और 25 और 17 कितने हो जाएंगे आपके पास, ठीक है, 17 प्लस 25 कितने हो जाएंगे, 2 और 3 कितने आ जाएंगे आपके पास, 4, ठीक है, 42 आ जाएंगे। तो 40 रुपीज़ का भुगतान, 42 रुपीज़ का भुगतान आपको करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप चार्जेस निकालेंगे। तो ध्यान रखना इंश्योर्ड आर्टिकल अकेला दिया है तो उसके लिए भी पंजीकरण अनिवार्य है, तो वो 17 रुपीज़ भी आपको देने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, but is the fees for postal identity card, डाक पहचान पत्र का शुल्क जो है वो कितने रुपये है, three hundred rupees to three seventy five, two seventy या फिर वन फिफ्टी। अब यहाँ पे इसका भी कंफ्यूजन होगा, कहीं क्लियर कर दिया, लेकिन अब भी अगर किसी को कंफ्यूजन है तो हम इसको भी क्लियर करेंगे, क्योंकि आपने नौ रुपये पढ़ा होगा पीओ गाइड पार्ट 1 में, हो सकता है मैंने भी कई जगह पे पढ़ाया होगा, ठीक है, वो पुरानी बात है, ठीक है, क्योंकि नौ रुपये जो है अब कुछ भी नहीं है। अगर पोस्टल आइडेंटिटी कार्ड कोई भी लेना चाहता है तो उसको दो सौ सत्तर रुपये का भुगतान करना पड़ेगा, ठीक है। ठीक है, साइट पे अब चाहे जो मर्जी हो आपने क्लियर कर लेना भैया पोस्टल आइडेंटिटी कार्ड के लिए दो सौ सत्तर रुपये ही लिए जाएंगे। तो इसमें भी ध्यान रखना जो एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी, एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपसे बीस रुपये और प्रोसेसिंग फ़ीस के लिए, क्या प्रोसेसिंग फ़ीस के लिए आपको दो सौ पचास रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। तो टोटल जो आपसे चार्जेस लिए जाएंगे वो कितने हैं, टू सेवेंटी रुपीज़ हैं। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही आ जाएगी। आगे चलते हैं, what are the charges on VP post up to twenty I N R, बीस I N R तक के वीपी लेख के लिए क्या शुल्क आपसे लिए जाएंगे। 73 की सही ऑप्शन आपसे आपके पास क्या आ जाएगी। अब मान लीजिए कोई भी वीपी आर्टिकल है, अब वीपी आर्टिकल जो है वो बीस रुपये के लिए भेजा गया है, ठीक है, तो कितने चार्जेस लगेंगे इसको पोस्ट करने के लिए। मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ, ठीक है, इसके दो सौ बीस I N R के लिए कितने लगेंगे, मैं ये पूछ रहा हूँ अगर आप क्या करना चाहते हैं बीस I N R तक, ठीक है, एक आपके पास क्या है, अभी 50 ग्राम वाली एग्जांपल लेते हैं, 50 ग्राम के वीपी आर्टिकल को आप पोस्ट करना चाहते हैं जिसकी वैल्यू बीस रुपये है, आपको कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा।
ठीक है, सेवेंटी थ्री की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी? तो सबसे पहले वीपी आर्टिकल में वीपी पोस्ट आप करना चाहते हैं तब भी पहले क्या होगी, उसकी रजिस्ट्रेशन हो जाएगी, ठीक है, उसका पंजीकरण होगा, सेवनटीन रुपीज़ आपसे लिए जाएंगे, ठीक है। भाई इसमें भी तो रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी ना वीपी आर्टिकल के लिए भी, ठीक है, तो सेवनटीन रुपीज़ आ जाएंगे। आगे चलते हैं, वेट के अकॉर्डिंग पचास ग्राम है तो कितने चार्जेस देने पड़ेंगे, पंद्रह रुपये देने पड़ेंगे। आगे चलते हैं, क्योंकि बीस रुपये तक के लिए इसको आप भेजना चाहते हैं, दो रुपये और देने पड़ेंगे, तो ठीक है, पंद्रह प्लस दो सतारह और सतारह और सतारह कितने हो जाएंगे, थर्टी फोर हो जाएंगे, ठीक है। ये वाली चीज़ें आप क्लियर करके जाना, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेवेंटी थर्ड की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, ए आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपके पास, but are the charges on VP post from I N R twenty to I N R fifty, ठीक है, बीस रुपये से लेके पचास रुपये तक के वीपी आर्टिकल के ऊपर लिए जाने वाले चार्जेस जो है वो कैसे लिए जाएंगे, कितने लिए जाएंगे। अब यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं थोड़ी सी टफ वाली। अब आपके पास क्या है, यहाँ पे नाइन्टी फाइव ग्राम का एक लेटर है, ठीक है, नहीं आप पार्सल की एग्जांपल लेते हैं, लेटर की बहुत हो जाएगी। तो यहाँ पे हम एग्जांपल लेते हैं कि मान लीजिए आपके पास क्या है, आपके पास छः सौ पिचहत्तर ग्राम का एक पार्सल है, ठीक है, छः सौ पिचहत्तर ग्राम का एक पार्सल है, वीपी पार्सल के रूप में आपको उसको भेजना चाहते हैं और कितने रुपए के लिए भेजना चाहते हैं, तीस रुपए के लिए आप उसको वीपी पार्सल के रूप में भेजना चाहते हैं। आपको बताना है कितने चार्जेस उस पार्सल के ऊपर आपको देने पड़ेंगे पोस्टिंग के लिए, ठीक है, पोस्टिंग के लिए कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा, ठीक है जी। निकल गया आंसर। तो चलिए सॉल्व करते हैं। छः सौ पिचहत्तर ग्राम है, पहले फाइव हंड्रेड ग्राम्स के लिए हमने कितने किए, उन्नीस रुपये आपसे लिए जाएंगे, प्लस आगे चलते हैं, उसके बाद जो भी फाइव हंड्रेड ग्राम्स आएंगे उसका पार्ट आएगा, मतलब कि यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा बच जाएंगे वन सेवेंटी फाइव या जो भी बच गए उनके लिए आपको कितने देने पड़ेंगे, सिक्सटीन रुपीज़ देने पड़ेंगे। ये तो हो गए उसके वेट के लिए। आगे चलते हैं, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन चार्जेस देने पड़ेंगे सेवनटीन रुपीज़। आगे चलते हैं, क्योंकि तीस रुपये तक के लिए आप उसको क्या कर रहे हैं, वीपी के रूप में भेजना चाहते हैं, तीन रुपये और देने पड़ेंगे। ये सारे चार्जेस मिला के आपको उसकी पोस्टिंग के लिए देने पड़ेंगे। तो कितने हो जाएंगे, सतारह और तीन बीस हो जाएंगे, बीस प्लस सोलह प्लस कितने आ जाएंगे आपके पास, उन्नीस आ जाएंगे, ठीक है, नौ छः पंद्रह हो जाएंगे, एक रह जाएगा, ठीक है, तीन और दो कितने हो जाएंगे, पाँच हो जाएंगे, ठीक है, कितने बन गए, फिफ्टी फाइव रुपीज़ आपसे लिए जाएंगे, ठीक है। तो तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो कितना आएगा, बी आ जाएगा, तीन रुपये आपको देने पड़ेंगे।
ठीक है जी, चलिए आगे चलते हैं। आगे क्वेश्चन आपके पास अगर पचास रुपये से अधिक के लिए होगा, अब मान लीजिए आपके पास वीपी पार्सल है और वीपी पार्सल आपने भेजा है कितने रुपए के लिए, पचास रुपये से ऊपर है, मतलब कि आप क्योंकि पाँच हज़ार रुपये तक किसी भी वीपी आर्टिकल को भेजा जा सकता है, तो आपने मान लीजिए उसको पाँच हज़ार नहीं, आप मान लीजिए यहाँ पे चार हज़ार रुपये के लिए उसको एज अ वीपी पार्सल आप भेजना चाहते हो। और पार्सल का वजन कितना है, पार्सल का वजन है बारह सौ ग्राम, ठीक है, बारह सौ ग्राम वजन वाले पार्सल को आप वीपी पार्सल के रूप में भेजना चाहते हैं जिसकी वैल्यू चार हज़ार रुपये है, उसके ऊपर कितने शुल्क आपको देने पड़ेंगे। सेवेंटी फाइव की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी। ठीक है भाई, इक्कीस रुपये से लेके, इक्कीस रुपये से लेके पचास रुपये तक क्या बोल रहे हैं ये, चार रुपये लगते हैं भाई, इसको क्रॉस चेक कर लेना। ठीक है, चलिए यहाँ पे आपके पास आपने कैसे इसको करना है, अब चार हज़ार रुपये के लिए है क्योंकि आपके पचास रुपये से अधिक के लिए होगा तो उसके लिए आपको कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा, पाँच रुपये, यानी कि वीपी के रूप में आप उसको भेजना चाहते हैं पाँच रुपये एक्स्ट्रा उसके ऊपर लग जाएंगे। आगे चलते हैं, क्योंकि बारह सौ ग्राम का पार्सल है, पहले पाँच सौ ग्राम के लिए उन्नीस रुपये, फिर सोलह रुपये अगले पाँच सौ ग्राम के लिए, फिर उसके बाद जो दो सौ ग्राम बच जाएंगे उसके लिए सोलह रुपये, प्लस यहाँ पर रजिस्ट्रेशन चार्जेस के लिए सतारह रुपये आपको देने पड़ेंगे। तो टोटल ये सारे मिला के चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा। कितना हो जाएगा, सोलह और सोलह कितने हो गए यहाँ पे, बत्तीस हो जाएंगे। आगे चलते हैं, बत्तीस के बाद सतारह रुपये और ऐड हो जाने हैं यहाँ पे, और उन्नीस रुपये ऐड हो जाने हैं और साथ में पाँच रुपये और ऐड हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे यहाँ पे, सात और दो नौ, नौ नौ अठारह, अठारह पाँच कितने हो जाएंगे तेईस, ठीक है, कितने रह गए दो, तीन दो पाँच और पाँच दो सात, सेवन थ्री रुपीज़ का भुगतान आपको करना पड़ेगा। ठीक है, आठ सौ साठ कैसे हो गया भाई, ठीक है, सही आंसर भाई टू सिक्सटी एट कैसे हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे भाई टू सिक्सटी एट वाला भी है, ठीक है भाई, टू सिक्सटी एट तो बहुत ज़्यादा हो गया, वो गलत है। ठीक है, कितना आएगा, सेवेंटी थ्री रुपीज़ आ जाएंगे। हाँ भाई, पंद्रह सौ रुपये से अधिक के लिए आप इसको भेजेंगे तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिल्कुल सही बात यहाँ पे बोल रहे हैं। पंद्रह सौ रुपये से अधिक के लिए किसी भी आर्टिकल को वीपी आर्टिकल के रूप में भेजने के लिए इंश्योरेंस कंपलसरी हो जाती है। ठीक है, तो इंश्योरेंस भी फिर आगे आपको उसकी करवानी पड़ेगी, तो इसमें इंश्योरेंस वाले चार्जेस भी और आपको देने पड़ेंगे। ठीक है, तो आगे चार्जेस बढ़ते जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं। What are the warehousing charge on VP parcel per day, प्रतिदिन वीपी पार्सल पर वेयरहाउसिंग शुल्क जो है वो कितना लिया जाएगा। ठीक है, दो रुपये, तीन रुपये, पाँच रुपये या दस रुपये। अब पार्सल है, आपने भेजा है, ठीक है, उसका वितरण नहीं हो पाया, सातवें दिन के बाद आठवें दिन से उसके ऊपर क्या हो जाएगा, वेयरहाउसिंग चार्जेस लगने शुरू हो जाएंगे। तो कितने रुपए लिए जाएंगे, सही आंसर क्या आएगा आपके पास, बी आ जाएगा, तीन रुपये लिए जाएंगे। क्या अगर आप उसको वीपी पार्सल है, अगर वो वीपी आर्टिकल होता, क्या आर्टिकल के लिए आर्टिकल के लिए मतलब उसमें पार्सल के अलावा कोई अन्य लेख हो जाएगा तो उसके लिए दो रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट आपके पास what is the fees for recall of a postal article. डाक लेख को वापस बुलाने के लिए कितने शुल्क आपसे लिए जाएंगे? छः रुपये, तीस रुपये, साठ रुपये या फिर सत्तर रुपये। ठीक है, किसी भी आप पोस्टल आर्टिकल को रिकॉल करना चाहते हैं उसके लिए आपको कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा? छः रुपये का करना पड़ेगा। सी ऑप्शन क्या आ जाएगी? ए आ जाएगी। What is the recall fees for foreign article और विदेशी डाक लेख को वापस बुलाने के लिए क्या शुल्क लिए जाएंगे? छः रुपये, तीस रुपये, सेवेंटी या फिर सिक्सटी रुपीज़। ठीक है जी, सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? किसी भी फॉरेन आर्टिकल को वापस बुलाने के लिए आपसे तीस रुपये और इनलैंड आर्टिकल को वापस बुलाने के लिए छः रुपये लिए जाते हैं। What are the POD charges for speed post article. ठीक है, मैं अभी यहाँ पे स्पीड पोस्ट वाला उदाहरण नहीं दूंगा, नहीं तो सभी फंसेंगे, मैं भी फंस जाऊंगा, क्योंकि इसके लिए आपको डिस्टेंस भी साथ में चाहिए होता है। डिस्टेंस इसमें मेंशन करना ज़रूरी हो जाएगा क्योंकि डिस्टेंस के अकॉर्डिंग ही किसी स्पीड पोस्ट आर्टिकल के ऊपर चार्जेस लिए जाएंगे। तो स्पीड पोस्ट लेख के लिए जो पीओडी शुल्क है, प्रूफ ऑफ डिलीवरी, वो कितना लिया जाएगा? तीन रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये या फिर फ्री ऑफ चार्ज। सही आंसर क्या आएगा आपके पास? सी आ जाएगा, दस रुपये आपसे लिए जाते हैं। सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगी। Post office is responsible for loss of a registered article. पंजीकृत लेख के नुकसान के लिए डाकघर जिम्मेदार होगा। ठीक है भाई, अभी कंपटीशन इतना है, आपको कैलकुलेशन वाले भी आ सकते हैं, आपको इंटरेस्ट वाले भी आएंगे, आपको रूल वाले भी आएंगे। ठीक है, क्योंकि कुछ भी अब बचा नहीं है, एग्जामिनर जो पूछे, जो बार बार ना पूछा गया तो उसके अकॉर्डिंग अभी तो ये भी आ सकते हैं कैलकुलेशन वाले, आपको रूल नंबर वाले, क्लोज नंबर वाले वो पक्का आएंगे, आपको डेट जो है वो आएंगे, आपको फुल फॉर्म वाले ज़रूर आएंगे। ठीक है, तो इस तरह से तो एग्जाम में आएगा ये भी। ठीक है, पंजीकृत लेख के नुकसान के लिए क्या डाकघर जिम्मेदार होगा? सही आंसर क्या आएगा? बी आ जाएगा, बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं होता है। ठीक है, तो बी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी। ठीक है जी, आगे चलते हैं। Special registration envelopes may be used to send unregistered letter. ठीक है, क्या पूछा गया? विशेष पंजीकरण वाले लिफाफे को अपंजीकृत पत्र के रूप में भेजने के लिए उपयोग किया जा सकता है। भाई स्पीड पोस्ट वाले तो आपको याद करने पड़ेंगे ना, उसमें समझने वाला कुछ भी नहीं है, उसमें आपको ध्यान देना पड़ेगा, वजन के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, उसके डिस्टेंस के ऊपर, तो उसके अकॉर्डिंग चार्जेस लिए जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे क्या पूछा गया? विशेष पंजीकरण वाले लिफाफे को अगर अपंजीकृत पत्र भेजने के लिए उपयोग किया जा सकता है, ट्रू या फॉल्स। सही आंसर क्या आएगा? बी आ जाएगा, फॉल्स है।
चलिए आगे चलते हैं। For which of the following registration is not compulsory, निम्नलिखित में से किसके लिए पंजीकरण अनिवार्य नहीं है? Parcel not exceeding four K G, insured article, VP article, article bearing the word registered. ठीक है, कौन से लेख के लिए आपको पंजीकरण की आवश्यकता नहीं होगी? सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ए आ जाएगा। कोई भी पार्सल जिसका वजन चार के जी से अधिक होगा उसके लिए आपको पंजीकरण करना पड़ेगा, अगर कम है तो ऐसी कंडीशन में पंजीकरण की कोई भी आवश्यकता नहीं रहेगी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, sender may obtain attested copy of original receipt signed by addressee within how many months from the date addressee signed the original receipt. प्रेषक जो है प्राप्तकर्ता के द्वारा हस्ताक्षरित की हुई मूल रसीद की सत्यापित प्रति प्राप्तकर्ता से के द्वारा हस्ताक्षर करने के कितने समय के भीतर जो है वो प्राप्त कर सकता है? ठीक है, छः महीने, अठारह महीने, सिक्सटीन मंथ्स या फिर वन ईयर। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? ठीक है जी, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? छः महीने के भीतर उसको प्राप्त कर सकता है, ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे ध्यान देने वाली वो क्या है कि ये छः महीने जो वो कब से गिने जाएंगे? छः महीने गिने जाएंगे जब एड्रेसी ने, जब प्राप्त करता ने ओरिजिनल रिसिप्ट के ऊपर सिग्नेचर किए थे उस तारीख से छः महीने के भीतर सेंडर इस चीज़ के लिए अप्लाई कर सकता है। Next question, compensation that can be given for registered inland letter packet और पार्सल। देशीय पंजीकृत पत्र पैकेट या पार्सल के लिए अधिकतम कितना मुआवजा दिया जा सकता है? क्या ऑप्शंस क्या है आपके पास? Five hundred rupees, one thousand rupees, one hundred rupees या फिर कोई भी मुआवजा नहीं दिया जाएगा। ठीक है, अंतर्देशीय पंजीकृत पत्र पैकेट या पार्सल के लिए अधिकतम जो मुआवजा दिया जा सकता है वो कितना दिया जा सकता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? सी आ जाएगा। ठीक है, और ये भी कैसे दिया जाता है? As an act of grace head of circle चाहे तो वो ही दे सकता है, ठीक है, अनुग्रह के रूप में। ठीक है, तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। तो इसमें एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, वो ध्यान में आपको क्या रखनी है कि जब भी कोई रजिस्टर्ड आर्टिकल होगा, क्या हमने ऊपर किया कि उसके लिए डाकघर अगर वो गुम हो जाता है, नुकसान उसको कोई हो जाता है, तो डाकघर उसके लिए जिम्मेदार नहीं रहता है। लेकिन अगर जो सेंडर है या एड्रेसी है वो आवेदन करते हैं मुआवजे के लिए, उनका आर्टिकल जो अब गुम हो गया, मुआवजे के लिए वो आवेदन करते हैं, आवेदन जो है वो किया जाएगा हेड ऑफ सर्कल को। हेड ऑफ सर्कल जो अनुग्रह के रूप में, मतलब वो दया करके चाहे तो सौ रुपये तक की कंपनसेशन या मुआवजा दे सकता है, लेकिन ये लीगल लाइबिलिटी उनकी नहीं बनेगी। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, उनकी लीगल लाइबिलिटी नहीं है वो इसके लिए कि कंपनसेशन प्राप्त कर सकें। ठीक है, और अनरजिस्टर्ड आर्टिकल्स वगैरह के लिए कोई भी मुआवजा आपको नहीं दिया जाएगा। Must be insured for their actual value of contents, किस सामग्री का बीमा उसकी मूल राशि के लिए किया जाना चाहिए? ऑप्शंस क्या है? Government currency notes, coins, bank notes, of the above.
सही आंसर क्या होगा आपके पास? डी हो जाएगा। तो जब भी इस तरह की वस्तुएं आप भेजते हैं, गवर्नमेंट करेंसी नोट है, अब यहाँ पे देखो गवर्नमेंट करेंसी नोट के लिए मुझे एक चीज़ याद आ रही है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। गवर्नमेंट करेंसी नोट आपने भेजे हैं, ठीक है, अब इसमें इंश्योरेंस जो है इनकी जो वैल्यू है उसके लिए आपने कर दी। अब लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखनी है इनके लिए, अब हाफ्स मतलब यहाँ पे क्या रहता है, इसमें आप जो नोट भेजेंगे, मान लीजिए आपने सौ नोट भेजे हैं, ठीक है, सौ नोट भेजे हैं, अगर वहाँ पे आप बोलें कि एक नोट इसमें कम है तो उस चीज़ के लिए आपको कोई मुआवजा नहीं दिया जाता है। ठीक है, अगर आप बोलें कि सौ नोट मैंने भेजे थे इसमें केवल पचानवे रह गए, अगर वजन कम हुआ है, उसको क्षति हुई है, कोई सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है, उसके साथ कोई टेम्परिंग हुई है, ऐसी कंडीशन में ही उसके लिए मुआवजा दिया जाएगा। इंश्योरेंस जो आपने करवाई है तभी मुआवजा मिलेगा। आप बोलें कि सौ नोट भेजे थे अभी नाइन्टी नाइन रह गया, इस तरह की चीज़ों के लिए मुआवजा नहीं दिया जाता है, इसको भी आपने ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, envelopes which can be used to send insured article, बीमित लेख भेजने के लिए किस तरह के लिफाफों का यूज़ किया जा सकता है? Black border envelopes, transparent panel envelopes, coloured panel envelopes या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, आप कोई भी इंश्योर्ड आर्टिकल भेजना चाहते हैं, इंश्योर्ड आर्टिकल भेजने के लिए किस तरह के एनवलप का यूज़ किया जा सकता है? सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। इस तरह के किसी भी लिफाफे का यूज़ आपने नहीं करना है जिसके बॉर्डर यानी कि बाहर वाली जो पट्टी है वो काले रंग की हो या फिर उसमें ट्रांसपेरेंट पैनल का यूज़ किया गया हो, ठीक है, वो भी नहीं होना चाहिए और कलर्ड पैनल एनवलप भी नहीं होने चाहिए। डी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, which of the following can be sent as VP article, निम्नलिखित में से किसे वीपी लेख के रूप में भेजा जा सकता है? Legal documents, promissory notes, articles having no intrinsic value या फिर ऑल ऑफ द अबव। इनमें से किसे वीपी लेख के रूप में भेजा जा सकता है? क्या लीगल डॉक्यूमेंट्स को भेजा जाएगा, प्रोमिसरी नोट्स को भेजा जा सकता है, articles having no intrinsic value या फिर ऑल ऑफ द अबव। सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। इन सभी को आप क्या कर सकते हैं, वीपी आर्टिकल के रूप में भेज सकते हैं। तो सही आंसर क्या आएगा? डी आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं, what is the full form of IFS. क्या आईएफएस की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? इसके लिए पहले भी हम live क्लासेस कर चुके हैं, आप एक मिनट का इंतजार करेंगे।
ठीक है, अब मुझे अभी कमेंट करके बता दें क्योंकि इसके लिए हम पहले भी live class कर चुके हैं, जो आपके पास ये वाले ऊपर है, ठीक है, मनी रिमिटांस वाला, धन प्रेषण वाला टॉपिक है, इसके लिए हम ऑलरेडी एक बार कर चुके हैं live class, अभी थोड़े दिन पहले ही की है, ठीक है, तो इसको दोबारा से करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप वो करना है तो हम आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल ही भी नहीं करेंगे, ठीक है, आप वो वाली क्लास कर सकते हैं। तो हम बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उनको कवर करेंगे, फिर आप कल जो है वो लंबी क्लास एक हम कर सकते हैं, ठीक है। स्किप करते हैं क्योंकि जो चीज़ें हम ऑलरेडी कर चुके हैं उनको बार बार करने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, तो इसको एक बार आप कर सकते हैं। नहीं मिलेगी कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपको वाली वीडियोस के लिंक दे दूंगा जिसमें हम live class कर चुके हैं, ठीक है। ठीक है, इनको हम स्किप करते हैं, आगे चलते हैं आगे आपके पास, क्योंकि एनपीएस वगैरह हम ये सारी चीज़ें ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन हैं अभी क्यों एक आवर और हम वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। कल वाली क्वेश्चन, कल वाली जो क्लास है हम तभी अच्छे से कर पाएंगे बढ़िया से, अगर आज हम थोड़ा सा टाइम देंगे। तो क्या है आपके पास, provide the facility of collecting cash at the time of delivery, ठीक है भाई, जिनको नहीं मिलेंगे वो हम अब बता देंगे आपको। अभी थोड़े दिन, ठीक है, दस पंद्रह दिन पहले ही हमने live class किया और उसमें हमने सब कवर किया है मनी रिमिटांस के बारे में, और भी एक दो टॉपिक हैं जो हम कवर कर चुके हैं। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, वितरण के समय नकद को एकत्र करने की सुविधा किसमें दी जाती है, मनी ऑर्डर में, कैश ऑन डिलीवरी में, स्पीड पोस्ट या फिर all of the above. Correct answer क्या आ जाएगा आपके पास, जी बी आ जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी में क्या होता है, जब आप वितरित उस आर्टिकल का वितरण करते हैं उस समय प्राप्तकर्ता से चार्जेस जो है वो एकत्र किए जाते हैं। कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी आपके पास, बी ऑप्शन जो है करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, COD facilities available up to, COD सुविधा जो है वो कितने रुपए तक के लिए उपलब्ध रहेगी, दस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार, पाँच हज़ार या फिर पचास हज़ार रुपये। ठीक है जी, सही आंसर क्या आ जाएगा, कोई भी सीओडी आर्टिकल आप भेजना चाहते हैं तो उसको कितने रुपए तक भेजा जा सकता है, 173 की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, पचास हज़ार रुपये तक के लिए भेज सकते हैं। और वीपी आर्टिकल जो है उसको कितने तक भेज पाएंगे, पाँच हज़ार रुपये तक भेज पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, COD service is available for, COD सेवा जो है वो किसके लिए उपलब्ध रहेगी, एक्सप्रेस पार्सल कस्टमर्स के लिए, ठीक है, बिजनेस पार्सल कस्टमर्स के लिए, स्पीड पोस्ट कस्टमर्स के लिए या इन सभी के लिए उपलब्ध रहेगी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, सीओडी सेवा जो है वो किसके लिए उपलब्ध रहेगी, इन सभी के लिए उपलब्ध रहती है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, COD articles do not contain, ठीक है, बिल्कुल भाई ग्रुप में दे देंगे। सीओडी लेखों में कूपन, टिकट, प्रमाण पत्र या परिचय पत्र नहीं होने चाहिए जिसमें माल की बिक्री, जिन्हें माल की बिक्री के लिए डिज़ाइन किया गया हो, इस तरह जो होगा उनको क्या मानना जाएगा। ठीक है, ऑप्शंस क्या है? Bulk system, snowball system, e payment system या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, सीओडी लेखों में कूपन, टिकट, प्रमाण पत्र या परिचय पत्र शामिल नहीं होने चाहिए जो कि इसके लिए तैयार किए बिक्री के लिए जिन्हें डिज़ाइन किया जाता है उनको क्या कहते हैं? स्नोबॉल सिस्टम के रूप में माना जाता है। और स्नोबॉल सिस्टम के रूप में माने जाने वाली सामग्री को सीओडी के रूप में कभी भी नहीं भेजा जाना चाहिए। आगे चलते हैं, insurance of COD article is compulsory. COD articles के लिए इंश्योरेंस या बीमा जो है वो अनिवार्य रहता है, ट्रू या फिर फॉल्स। ठीक है, सीओडी आर्टिकल्स जो रहेंगे उनके लिए इंश्योरेंस जो है वो क्या कंपल्सरी रहती है? नहीं। कोई सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा। आगे चलते हैं, amount recovered from addressee for any COD article is remitted to sender by. किसी भी सीओडी आर्टिकल के लिए जब भी प्राप्तकर्ता से राशि वसूल की जाती है तो उसे प्रेषक को कैसे भेजा जाता है? मनी ऑर्डर के माध्यम से, वीपीएमओ के माध्यम से, ई पेमेंट या फिर ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, यहाँ पे कुछ भी बोल रहे हैं, ठीक है भाई, जिनकी तैयारी मेरे जैसी बहुत अच्छी है, ठीक है, वो बता रहे हैं भाई वीपीएमओ के माध्यम से भेजेंगे, जो क्या है गलत है। सही आंसर क्या आएगा आपके पास? ई पेमेंट आ जाएगा, ई पेमेंट के माध्यम से इसको भेजा जाता है। तो सही आंसर क्या आएगा आपके पास? सी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, who is called as bulk customer. थोक ग्राहक जो है वो किसे कहा जाएगा? Provide ten thousand worth of speed post in. अब यहाँ पे भी कुछ कंफ्यूज होते हैं क्योंकि स्पीड पोस्ट में जो डिस्काउंट दिया जाता है वो कब दिया जाता है? जब जो है पचास हज़ार रुपये से अधिक का एक कैलेंडर माह में व्यवसाय प्रदान करते हैं। वहीं पे हम बल्क कस्टमर जो है वो किसे कहते हैं? ऐसे किसी कस्टमर को जो एक कैलेंडर माह में क्या करे, दस हज़ार रुपये तक का स्पीड पोस्ट व्यवसाय प्रदान करे। तो सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? यहाँ पे ए आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे किसी को भी कंफ्यूजन है वो दूर कर लेंगे। कौन सी ऑप्शन सही आ जाएगी आपके पास? ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। For BNPL facility bulk customer have to, BNPL सुविधा के लिए थोक ग्राहक को क्या करना होता है? एग्रीमेंट विद डेजिग्नेटेड अथॉरिटी नाम टू प्रोड्यूस बैंक गारंटी, उसे बैंक गारंटी देनी पड़ेगी, बोथ दी अबव या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ठीक है, सही आंसर क्या आएगा भाई? सी आ जाएगा। उसे एक तो क्या करना पड़ेगा, नामित प्राधिकारी के साथ समझौता करना पड़ेगा, साथ में उसको बैंक गारंटी भी प्रोड्यूस करनी होगी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, BNPL contract will be applicable for a period and approving authority shall renew contract on. अब बीएनपीएल अनुबंध जो है वो किस अवधि के लिए लागू होगा और अनुमोदन प्राधिकारी जो अनुबंध को किस, कैसे या फिर किस आधार पर नवीकृत करेगा? छः महीने के लिए लागू होगा, monthly basis twelve months, monthly basis twenty four months या फिर twelve months annual basis. Correct answer क्या आ जाएगा?
ठीक है, सही आंसर इसका क्या आएगा भाई, डी आ जाएगा। जो बी एन पी एल कॉन्ट्रैक्ट रहता है वो 12 महीने यानी कि एक साल के लिए वो एप्लीकेबल रहेगा, लागू रहेगा। और उसके रिन्यूअल की बात करें एनुअल बेसिस, वार्षिक आधार पर उसका नवीकरण किया जाता है। तो सही आंसर क्या होगा आपके पास, डी हो जाएगा। आगे चलते हैं, B N P L bill be prepared on. B N P L bill जो है वो किस आधार पर बनाया जाता है? बुक नो पे लेटर क्या रहता है, आप आर्टिकल्स को पोस्ट करते हैं, ठीक है, आप आर्टिकल्स को पोस्ट करते हैं जिसके लिए भुगतान जो है वो बाद में किया जाता है। अब यहाँ पे बोला गया बी एन पी एल बिल जो है वो किस आधार पर तैयार किया जाता है। बी एन पी एल कस्टमर को बिल कैसे भेजा जाएगा, monthly basis, half monthly basis, annual basis, basis. Correct answer क्या हो जाएगा जी, सही आंसर क्या होगा, मंथली बेसिस के ऊपर इसको तैयार किया जाता है, प्रिपेयर किया जाता है। ए ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In B N P L facility bill is prepared by. B N P L सुविधा में बिल जो है वो किसके द्वारा तैयार किया जाता है? Head of circle, head of division, post master या फिर ऑफिस ऑफ पोस्टिंग के द्वारा। ठीक है, बी एन पी एल सुविधा में बिल जो है वो किसके द्वारा तैयार किया जाएगा? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा, ऑफिस ऑफ पोस्टिंग के द्वारा, जहां से आर्टिकल्स पोस्ट किए थे सेंडर ने, उसी कार्यालय के द्वारा क्या किया जाएगा, बिल को तैयार किया जाएगा। क्या important question है, but is the fees amount recovered from addressee for COD article, cash on delivery के लिए प्राप्तकर्ता से वसूल की जाने वाली राशि पर क्या शुल्क आपसे लिया जाएगा? ठीक है, चलिए यहाँ पे इसको भी एग्जाम्पल से कर लेते हैं। ठीक है, सॉल्व करना थोड़ा टफ हो सकता है लेकिन एग्जाम्पल यहाँ पे ज़रूरी है। हमारे से कोई भी सीओडी आर्टिकल भेजा गया है किसी भी प्राप्तकर्ता को कितने रुपए के लिए भेजा गया है, वो मान लीजिए एक हज़ार रुपये। ठीक है, एग्जाम्पल थोड़ी आसान सी लेते हैं, सोलह सौ रुपये के लिए उसको भेजा गया है। ठीक है, सोलह सौ रुपये के लिए भेजा गया है तो सोलह सौ रुपये तो ये आपके किससे लिए जाएंगे, एड्रेसी से लिए जाएंगे। साथ में एक्स्ट्रा कितने चार्जेस एड्रेसी को देने पड़ेंगे। ठीक है, यहाँ पे क्या क्वेश्चन हो गया आपके लिए कि सोलह सौ रुपये के लिए सीओडी आर्टिकल भेजा है, प्राप्तकर्ता को सीओडी के लिए, थोड़ी वीडियो क्वालिटी भाई जी आप हाई करेंगे रूप जी तो बिल्कुल अच्छे से आपको ये दिखाई देगा। ठीक है, तो सोलह सौ रुपये के लिए कितने चार्जेस देने, भाई नो चार्जेस कहाँ से आ गया यहाँ पे। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, सीओडी के लिए सोलह सौ रुपये है तो कितने एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास, ठीक है, बी एंड डी बिल्कुल सही है, लेकिन चार्जेस कितने देने पड़ेंगे, ठीक है, कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पे, तो ये वाली बी ऑप्शन देखें कि अगर ये पैंसठ सौ रुपये तक है तो एक पॉइंट छः परसेंट ऑफ रिकवर्ड अमाउंट, जो भी अमाउंट रिकवर की जाएगी उसका एक पॉइंट छः प्रतिशत एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा। यानी कि सोलह सौ रुपये की हमने एग्जांपल ली कि सोलह सौ रुपये सीओडी आर्टिकल के रूप में उसको भेजा गया है, प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपको सोलह सौ का वन पॉइंट सिक्स परसेंट यानी कि वन पॉइंट सिक्स ओवर क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम आगे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा आपके पास सोलह सौ, ठीक है, ये थोड़ा मैंने टफ ही कर दिया, गुना सोलह हो जाएंगे, डिवाइड में क्या आ जाएंगे आपके पास वन थाउजेंड आ जाएंगे, ठीक है। दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, सोलह को सोलह से आप मल्टीप्लाई कर लेना, ठीक है। यहाँ पे सोलह से सोलह को आप मल्टीप्लाई करेंगे, जो भी आएगा, ठीक है, उसको यहाँ पे दशमलव भी बीच में लग जाएगी एक और साथ में आपने ऐड कर लिया, वो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप ये वाले चार्जेस जो है निकाल सकते हैं। आगे अगर पैंसठ सौ रुपये से अधिक होगा तो उसका तो बहुत आसान है, ठीक है। जैसे मान लीजिए भाई नाइन हंड्रेड कहाँ से हो गया, इतने ज़्यादा तो नहीं लिए जाएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं यहाँ पे कैसे आपके पास अगर पैंसठ सौ रुपये से अधिक है यानी कि सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के लिए भेजा गया है। अब इसके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है और ये इंपॉर्टेंट भी है, कैसे लिए जाएंगे। अगर सात हज़ार पाँच सौ रुपये के लिए सी ओ डी आर्टिकल भेजा गया तो एक्स्ट्रा कितने चार्जेस इसके लिए आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ध्यान में रखनी है। हंड्रेड रुपीज़ ये तो चलो नॉर्मल सी बात है, ये आपको देने पड़ेंगे। साथ में इसको ध्यान रखना, one percent of amount exceeding six thousand five hundred, ठीक है, one percent of amount exceeding six thousand five hundred. अब छः छः हज़ार पाँच सौ से जो भी ज़्यादा होगा उसका एक प्रतिशत, यानी कि पचहत्तर सौ रुपये, यानी कि छः हज़ार पाँच सौ से एक हज़ार रुपये ज़्यादा है तो एक हज़ार रुपये का आपको एक प्रतिशत देना है, यानी कि कितने देने पड़ेंगे आपको यहाँ पे दस रुपये देने पड़ेंगे। कितना आ गया, सौ रुपये तो आपको देने ही पड़ेंगे, साथ में इसके लिए कितना देना पड़ेगा, दस रुपये और देने पड़ेंगे। तो टोटल कितने हो जाएंगे आपके पास, एक सौ दस रुपये हो जाएंगे। तो इस तरह से आप भाई एक सौ पिचहत्तर कहाँ से हो गया, ठीक है। मैंने यही आपको चीज़ समझाई ना यहाँ पे कि दिया जाएगा, लेकिन किसका एक परसेंट, जो छः हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा होगा उसका एक परसेंट आपको देना पड़ेगा, ठीक है। इस तरह से आप इसकी कैलकुलेशन कर पाएंगे। आगे चलते हैं, maximum discount that can be given for speed post booking. अधिकतम छूट जो स्पीड पोस्ट बुकिंग के लिए दी जा सकती है बीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत, फिर थर्टी टू परसेंट, ठीक है। पाँच करोड़ से ज़्यादा का व्यवसाय आप देते हैं तीस प्रतिशत की, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ और फैसिलिटीज़ अगर मिलती हैं तो टू परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलता है, वो आप एक बार थ्योरी से कर लेना। मैक्सिमम जो डिस्काउंट आपको दिया जा सकता है वो कितना है, थर्टी टू परसेंट का दिया जा सकता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, communication in nature of financial state bills, monthly account bills, ठीक है, और any such other items of similar nature is called as, ऐसा संचार जो वित्तीय विवरणों, बिलों, मासिक खाता बिलों या इसी तरह की उसे क्या कहा जाएगा, डायरेक्ट पोस्ट कहेंगे, media post, bill mail service या फिर नेशनल बिल मेल सर्विस, क्या कहा जाएगा। वन एटी फाइव की सही ऑप्शन क्या आ जाएगी।
जिसे आंसर क्या आएगा, सी आ जाएगा, बिल mail सर्विस उसे कहा जाता है। आगे चलते हैं, minimum quantity of arts to be posted at a time in bill mail service. Bill mail सेवा में एक ही समय में पोस्ट की जाने वाली वस्तुओं की न्यूनतम संख्या जो है वो कितनी होनी चाहिए, five thousand, ten thousand, fifteen thousand या फिर वन थाउजेंड। ठीक है, जिससे आंसर क्या आ जाएगा, बिल मेल सर्विस में कितनी हो जाएगी आपके पास, ठीक है फाइव थाउजेंड आ जाएगी। ठीक है, क्या बोल रहे हैं, वन एट्टी थ्री में क्या हो जाएगा भाई, इसका सही आंसर आपके पास क्या आएगा, ई आ जाएगा। ठीक है, ये ऑप्शंस याद रखनी है, उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर निकालना है। ठीक है, ये वाला यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर पैंसठ सौ रुपये से अधिक है तो आप इस तरह से इसको कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, अगर फिर भी समझ नहीं आया भाई तो मैसेज कर लेना WhatsApp पे, वहाँ पे बता दूंगा। ठीक है, सभी का टाइम नहीं हम आप करेंगे। आगे चलते हैं, यहाँ पे bill mail service should have an exclusive commercial publicity items with advertisement can have. ठीक है, क्या बोला गया, बिल mail सेवा में विज्ञापन के साथ विशेष वाणिज्यिक प्रचार सामग्री जो वो शामिल हो सकती है। ठीक है, क्या ये सत्य है या फिर असत्य है? ठीक है, बिल mail सेवा में क्या इस तरह की सामग्री को आप भेज सकते हैं? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा भाई, बी आएगा, फॉल्स है, नहीं भेज सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई भी एक्सक्लूसिव कमर्शियल पब्लिसिटी मटेरियल नहीं होना चाहिए। ठीक है, बार बार हम इस चीज़ के बारे में कर चुके हैं, बी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, minimum quantity of articles to be posted as national bill mail service. ठीक है, राष्ट्रीय बिल mail सेवा के रूप में पोस्ट की जाने वाली वस्तुओं की न्यूनतम मात्रा की बात करें one thousand, ten thousand, five thousand या फिर सिक्स थाउजेंड। ठीक है जी, करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, ठीक है, नेशनल बिल mail सर्विस में कितना आ जाएगा, टेन थाउजेंड हो जाएगा, बी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, direct post is printed matter usually carrying a sales message or announcement designed to elicit a response from a carefully selected customer or business market is the most potent medium for which of the following direct post ध्यानपूर्वक चयनित उपभोक्ता और व्यावसायिक बाजार से प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया एक मुद्रित लेख है जो किसकी सुविधा प्रदान करता है, इनडायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट की, डायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट की, to reach the potential customer या फिर ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, किसकी ये सुविधा प्रदान करेगा? सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास भाई, बी आ जाएगा, बी। ठीक है, डायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट, इसकी आपने बिल्कुल अच्छे से डेफिनेशन याद कर लेनी है। डायरेक्ट पोस्ट आपको डायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट की सुविधा प्रदान करती है।
क्या सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे? बी आएगा, बी, ठीक है, डायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट की सुविधा ये प्रदान करेगा। भाई डेफिनेशंस अच्छे से याद कर लेनी है, ये वाली एक बार अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है जी। आगे चलते हैं। Minimum quantity of articles to be posted as a direct post, प्रत्यक्ष डाक या डायरेक्ट पोस्ट के रूप में पोस्ट किए जाने वाले लेखों की न्यूनतम संख्या एक हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार या फिर दो हज़ार। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, डायरेक्ट पोस्ट में कितने आ जाएंगे आपके पास? एक हज़ार आ जाएंगे। ए ऑप्शन आपके पास सही हो जाएगी। आगे चलते हैं। The size of direct post article should not exceed, direct post लेख का आकार जो है वो कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? A four, A three, A two या फिर ए वन। ठीक है, डायरेक्ट पोस्ट के तहत जो भी आर्टिकल्स आप पोस्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट पोस्ट के बारे में थोड़ा सा समझाता हूँ। ये आपके पास एक डायरेक्ट पोस्ट है, ठीक है, इसके यहाँ पे दो पार्ट्स बनाते हैं, ठीक है, एक एड्रेस्ड यहाँ पे आ जाएगा, एक कौन सा आ जाएगा, अनएड्रेस्ड आ जाएगा। तो डायरेक्ट पोस्ट जो रहती है, ठीक है, डायरेक्ट ईमेल ही आएगा यहाँ पे, डायरेक्ट mail में। तो डायरेक्ट पोस्ट जो है वो कैसा अनएड्रेस्ड घटक होता है डायरेक्ट mail का, ठीक है। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना, डायरेक्ट mail में एड्रेस्ड और अनएड्रेस्ड दोनों तरह के आर्टिकल्स आते हैं, ठीक है। और जो आपके डायरेक्ट पोस्ट आएंगे वो कौन से रहेंगे, अनएड्रेस्ड आर्टिकल्स रहेंगे, और इनका साइज वो कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हाँ भाई, डायरेक्ट mail होगा, डायरेक्ट mail में क्या रहते हैं, एड्रेस्ड और अनएड्रेस्ड दोनों तरह के आर्टिकल रहते हैं, ठीक है। और जो डायरेक्ट पोस्ट है वो अनएड्रेस्ड घटक है डायरेक्ट mail का, तो इसमें जो साइज़ रहेगा आर्टिकल्स का वो ए थ्री रहेगा। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं। Provide solutions from preparation to mail delivery, ideal for small businesses as well as large companies. छोटे व्यवसायों से ले लेकर, ठीक है, बड़ी बड़ी कंपनियों को तैयार करने से लेकर उनके वितरण तक एक आदर्श पूर्ण समाधान जो है वो कौन प्रदान करेगा? Logistic post, business post, express parcel या फिर स्पीड पोस्ट। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? मतलब कि डाक को तैयार करने से लेकर उसकी पैकिंग से लेकर उसके वितरण तक, लास्ट तक किस में आपको सारी सुविधाएं दी जाती हैं? बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, बिजनेस पोस्ट में दी जाती हैं। Which service provide pre mailing activities, कौन सी सेवा प्री मेलिंग गतिविधियां प्रदान करती है? Business post, logistic post, speed post या फिर ऑल ऑफ the above. ठीक है, किसमें आपको सभी प्री मेलिंग एक्टिविटीज़ जो है वो मिल जाएंगी? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? ए हो जाएगा भाई, ए इसका सही आंसर होगा। बिजनेस पोस्ट में आपको सभी pre mailing activities, pre mailing activities क्या होती हैं? किसी भी डाक वस्तु को भेजने से पहले जो उसके साथ की जाती हैं, जैसे क्या उसमें आपने कोई भी संचार है वो लिफाफे में डालना है, उसको गमिंग करनी है, उसके ऊपर एड्रेस, ये सारी चीज़ें फ्रैंकिंग करनी है, डाक टिकट चिपकाने हैं, तो इन सारी चीज़ों को, सारी चीज़ों की सुविधा आपको किसमें मिल जाएगी? बिजनेस पोस्ट में मिल जाएगी।
Media post is advertisement concept to help. Media post जो वो किसकी मदद करने के लिए एक विज्ञापन अवधारणा है? इंडियन कॉर्पोरेट कस्टमर्स के लिए, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, प्राइवेट सेक्टर या फिर फर्स्ट एंड सेकंड ओनली, एक और दो केवल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? डी हो जाएगा, फर्स्ट एंड सेकंड आपके पास करेक्ट है, इंडियन कॉर्पोरेट और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की हेल्प करने के लिए। लॉजिस्टिक पोस्ट जो रहती है उसमें मैक्सिमम वेट की कोई भी सीमा नहीं है, ठीक है, मैक्सिमम उसका कोई भी वजन नहीं है। What is the advertisement media in the media post, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट मीडियम क्या रहेगा मीडिया पोस्ट में, किसके माध्यम से विज्ञापन जो है वो दिए जाते हैं? ऑप्शंस क्या है आपके पास? Postal stationery, letter boxes, postal premises या फिर ऑफ द अबव, ठीक है। But is the advertisement medium in the media post, correct answer क्या आ जाएगा? तो इसमें और भी बहुत सारी ऑप्शंस है। पोस्टल स्टेशनरी में आपकी जैसे पासबुक आ जाएंगी पोस्ट ऑफिस की, ठीक है, उसके बाद आपके पास क्या आ जाएंगे, मनी ऑर्डर फॉर्म आ जाएंगे, ठीक है, उसमें आपके पास और क्या आ जाता है, पोस्टल परमिसेस आ जाता है, लेटर बॉक्सेस वगैरह आ जाते हैं, उन सभी के माध्यम से दिया जाता है। 195 की इसी ऑप्शन क्या आ जाएगी, डी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following one stop solution, इनमें से किसे वन स्टॉप सोल्यूशन कहा जाता है? बिजनेस पोस्ट को, लॉजिस्टिक पोस्ट को, स्पीड पोस्ट या फिर पार्सल पोस्ट, इनमें से किसे वन स्टॉप सोल्यूशन कहा जाएगा? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर क्या आएगा आपके पास? लॉजिस्टिक पोस्ट को वन स्टॉप सोल्यूशन कहा जाता है। एक ही जगह पे सारे समाधान आपके परमिसेस से, आपके प्रांगण से डाक वस्तुओं को एकत्र किया जाता है, पोस्ट किया जाता है, वितरण घर पे जाके किया जाता है। करेक्ट आंसर क्या जाएगा आपके पास? भाई वन स्टॉप सोल्यूशन जो है वो लॉजिस्टिक पोस्ट को कहा जाता है, ठीक है। कौन सी ऑप्शन सही आ जाएगी? भाई आज की वीडियो में मॉक टेस्ट में रिटेल था, थोड़ा कंफ्यूजन वाला है, इसको थोड़ा ध्यान कर लेना। एक वन स्टॉप शॉप रहता है, वन स्टॉप शॉप, ठीक है, वन स्टॉप शॉप किसे कहेंगे? ठीक है, जिसमें शॉप क्या होती है, दुकान जिसमें आप चीज़ें बेचते हैं। तो वन स्टॉप शॉप का मतलब होता है रिटेल पोस्ट, उसमें क्या होता है, third party product and services को बेचा जाता है। तो उसको आप शॉप के याद रखते हैं, रख सकते हैं कि वन स्टॉप शॉप कौन हो जाएगा, जिसमें third party product and services को बेचा जाता है, वो रिटेल पोस्ट रहते हैं। और वन स्टॉप सोल्यूशन एक ही जगह पे आपको सभी समाधान मिल जाएंगे, वो कौन सी रहेगी आपके पास, रिटेल पोस्ट रहेगी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं which one of the following, यहाँ पे वही क्वेश्चन आ गया, which one of the following is known as one stop shop, इनमें से किसे वन स्टॉप शॉप भी कहा जाता है? Business post, direct post, retail post या फिर स्पीड पोस्ट।
इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे रिटेल पोस्ट आ जाएगा। अब यहाँ पे कौन सी ऑप्शन से आ जाएगी आपके पास, ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, India post can help your business grow through. भारतीय पोस्ट आपके व्यवसाय को बढ़ाने में मदद करने के लिए कौन सी सेवा का उपयोग करती है? Retail post, business post, direct post या फिर all of the above. Correct answer क्या हो जाएगा 198 की से ऑप्शन क्या आ जाएगी? ठीक है भाई, इसका सही आंसर ए आएगा। अभी मैंने बोला थर्ड पार्टी और product and services को बेचने के लिए डाकघर में रिटेल पोस्ट का यूज़ किया जाता है, तो इससे क्या हो रहा है, आपके व्यवसाय में बढ़ाने की मदद होती है। ठीक है, आपका जो व्यवसाय है, आप कोई भी बेचना चाहते हैं कुछ भी चीज़, तो आप इस तरह से बेच सकते हैं रिटेल पोस्ट के माध्यम से। In retail post is done through. खुदरा डाक में ग्राहक को भुगतान जो किसके माध्यम से किया जाता है? E M O, e payment, e Paytm या फिर I M O. ठीक है, तो रिटेल पोस्ट में अभी रिटेल पोस्ट क्या हो गया, हमने क्या किया कि third party product and services को बेचने का काम इसके माध्यम से किया जाएगा। अब मान लीजिए क्या हो गया, मैं मान लीजिए कोई भी चीज़ बेचना चाहता हूँ, जैसे मैं बल्ब बेचना चाहता हूँ। अब मैंने बल्ब बेचने हैं तो मैंने क्या कर दिया, पोस्ट ऑफिस को वो दे दिया काम की पोस्ट ऑफिस के माध्यम से इनको बेच दिया जाए। अब पोस्ट ऑफिस ने क्या किया, अलग अलग कस्टमर्स को अलग अलग पोस्ट ऑफिस के माध्यम से पहुँचा दिया। अब पोस्ट ऑफिस क्या करेगा, कस्टमर से वो सारी कलेक्शन को एकत्र करेगा, कलेक्शन जो भी उसको होगी उसको क्या करेगा, एकत्र करेगा अपने पास और एकत्र करके मुझे भेजेगा। तो मैनी टू वन सोल्यूशन हो जाएगा ना कि बहुत सारे लोगों से एक को यहाँ पे पेमेंट की जा रही है, मुझे यहाँ पे पेमेंट मिल गई, तो मैनी टू वन सोल्यूशन, ठीक है, मैनी टू वन हो जाएगा। तो ये कौन सी रहती है, ई ई पेमेंट, ठीक है, इसको ई पेमेंट या ई बिल कहते हैं। तो इसका सही आंसर क्या आएगा, बी आ जाएगा। तो ई पेमेंट वैसे भी कौन सी होती है, मैनी टू वन सोल्यूशन की, बहुत सारे लोगों से एक व्यक्ति को आपने पैसे इकट्ठे करके पहुंचाए, उसको क्या कहेंगे हम, ई पेमेंट या ई बिल कहेंगे। तो जैसे यहाँ पे एग्जांपल दी मैंने बल्ब्स की, बहुत सारे कस्टमर से पैसे बल्ब्स के लिए इकट्ठे करेंगे और मुझे ई पेमेंट के माध्यम से भेज देंगे। ई पेमेंट में मेरी बिलर आईडी वगैरह रहती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन वो पता भी होनी चाहिए आपको। आगे चलते हैं, collection city bill, collection of taxes, collection of other bills, sale, railway reservation tickets, rakhi envelopes comes under. ये सारी चीज़ें जो किसके अंतर्गत आ जाएंगी, business post, retail post, direct post या इनमें से कोई भी नहीं। अब यहाँ पे फिर से वही चीज़ है, इलेक्ट्रिसिटी बिल है, अब इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट है तो वो क्या कर रहा है, डाक विभाग को एक काम दे रहा है कि आप हमारे लिए इलेक्ट्रिसिटी बिल्स को एकत्र करेंगे, क्योंकि पोस्ट ऑफिस हर जगह पे है तो लोग आराम से वहाँ पे जाके अपना बिल जमा कर पाएंगे। तो पोस्ट ऑफिस ने क्या किया, जितने भी कस्टमर्स हैं उनसे बिल एकत्र कर लिया, एकत्र करके उन्होंने क्या करना है, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को भेजना है। तो किसके माध्यम से वो भेजेंगे, ठीक है, किसके माध्यम से भेजेंगे वो? ई पेमेंट या ई बिल के माध्यम से भेजेंगे। और किसमें आ जाएगा? क्योंकि ये third party product and services आ जाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी बिल पोस्ट ऑफिस का खुद का काम नहीं है, टैक्स एकत्र करना पोस्ट ऑफिस का खुद का काम नहीं है, रिजर्वेशन टिकट जो होते हैं रेलवे वगैरह के वो बेचना डाकघर का खुद का काम नहीं है। ये सारी चीज़ें किसकी हैं? थर्ड पार्टी हैं। उसके बाद राखी एनवलप बेचे जाते हैं, वो भी पोस्ट ऑफिस के खुद उसको नहीं बनाता है, वो कोई और बना के देता है, पोस्ट ऑफिस सिर्फ उसको बेचता है। तो कौन सी ऑप्शन सही आ जाएगी यहाँ पे? रिटेल पोस्ट सही आ जाएगी। आगे चलते हैं, option organisations and businesses to collect their bills and payments through post office network. संगठनों और व्यवसायों के लिए पोस्ट ऑफिस नेटवर्क के माध्यम से अपने बिल और एकत्र करने का विकल्प कौन सा है? Retail post, business post, e bill, e payment या फिर डायरेक्ट पोस्ट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जी सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? सी आ जाएगा, ई बिल या ई पेमेंट इसे कहा जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, ई बिल और ई पेमेंट इज, तो ये क्या चीज़ है? मैंने अभी आपको ऊपर एग्जांपल देके भी समझाया क्या चीज़ होती है। Many to one solution, one to many solution, many to many या फिर one to one solution. Correct answer क्या हो जाएगा? ठीक है भाई 202 की अभी मैंने इतना आपको लंबा चौड़ा समझाया, क्या हो जाएगा? मैनी टू वन सोल्यूशन। ठीक है, बहुत सारे लोगों से एक पैसे को एकत्र करके एक व्यक्ति तक पहुंचाया जाता है। पोस्ट ऑफिस में कौन सी सेवा है? ई बिल या ई पेमेंट है, मैनी टू वन सोल्यूशन उसे कहा जाता है। ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ जाएगी। ठीक है जी, चलिए आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन क्या आपके पास, चार्जेस इन ई बिल और ई payment from 2501 to 5000 rupees. ठीक है, क्या पूछा गया है? पच्चीस सौ एक रुपये से लेके पाँच हज़ार रुपये तक के लिए ई बिल या ई भुगतान के लिए क्या चार्जेस। अब यहाँ पे हमने एग्जांपल ली कि बिल जो है, बिल के लिए पोस्ट ऑफिस में ना एकत्र करने हैं लोगों से पैसे। अब उन्होंने जो पैसे एकत्र करने हैं उनके जो हो गया वो तीन हज़ार रुपये हो गया। अब तीन हज़ार रुपये वो कस्टमर को पहुँचाएंगे और कस्टमर को कितने चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा इन तीन हज़ार रुपये के लिए। करेक्ट आंसर क्या आएगा? पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह या फिर बीस रुपये। ठीक है जी, सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? फिफ्टीन रुपीज़। कितने लिए जाएंगे भाई? पाँच थोड़ी ना लिए जाएंगे। ठीक है भाई, मैंने भी mts का एग्ज़ाम देना है, आप ऐसे बताएंगे तो मैं भी वहाँ पे गलती करूँगा। ठीक है, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? फिफ्टीन रुपीज़ लिए जाते हैं, पंद्रह भाई पंद्रह रुपये। अगर तीन हज़ार रुपये हो गए मान लीजिए कस्टमर तक पहुँचाने हैं, कस्टमर को उनके लिए पंद्रह रुपये का भुगतान करना पड़ेगा। सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं, mainly how many services provided in post office Aadhaar centres. Post office Aadhaar केंद्रों में मुख्य रूप से कितने प्रकार की सेवाएं जो है वो प्रदान की जाती हैं? एक, दो, तीन या फिर चार।
इसका जो आधार से संबंधित सेवाएं पोस्ट ऑफिस में प्रदान की जाती हैं कितने प्रकार की की जाती हैं? दो प्रकार की की जाती हैं। बी ऑप्शन आपके पास करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, electronic capture of demographic and biometric information of resident is, निवासी की जनसांख्यिकी और बायोमेट्रिक जानकारी का इलेक्ट्रॉनिक कैप्चर जो है उसे क्या कहा जाता है? आधार एनरोलमेंट या फिर आधार अपडेशन, क्या कहा जाएगा? क्या सही ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगी? उसको क्या कहेंगे? आधार एनरोलमेंट कहेंगे या आधार अपडेशन? सही आंसर आपके पास क्या हो जाएगा? जी ए हो जाएगा, आधार एनरोलमेंट उसे कहा जाता है, ठीक है जी। चलिए आगे क्वेश्चन आपके पास, चार्जेस फॉर आधार एनरोलमेंट, आधार नामांकन के लिए कितने चार्जेस लिए जाते हैं, ठीक है। 210 तक हम क्वेश्चंस करेंगे, बाकी हम कल देखेंगे, कल वाली क्लास थोड़ी लंबी रहेगी। आधार नामांकन के लिए कितने चार्जेस का भुगतान आपको करना पड़ेगा? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? फ्री ऑफ चार्ज ये रहती है, सी ऑप्शन आपके पास करेक्ट हो जाएगी। आगे चलते हैं, online price of pack of two bottles of Ganga Jal, Ganga Jal की दो बोतल के पैक का ऑनलाइन शुल्क जो है वो कितना रहेगा? एक सौ इक्कीस रुपये, दो सौ एक रुपये, तीन सौ इक्कीस रुपये या एक सौ ग्यारह रुपये। ठीक है, 207 की सही ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगी? ठीक है, सही आंसर क्या हो जाएगा? दो सौ एक रुपये, और सिंगल के लिए कितने रहेंगे? एक सौ इक्कीस रुपये रहेंगे। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, but is Aadhaar updation, Aadhaar updation जो है वो क्या चीज़ होती है? Demographic updation such as name, email, mobile number, address etcetera, जनसंख्या की अपडेशन जैसे नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, पता। उसका बायोमेट्रिक अपडेशन हो जाएंगी, फेशियल इमेज और टेन फिंगरप्रिंट्स और साथ में आइरिस अपडेशन, ये सारी चीज़ें। बोथ ऑफ दी अबव, इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ये आ जाएगा आधार अपडेशन जब भी आप करवाएंगे चार्जेस उसमें लिए जाते हैं, कितने लिए जाएंगे वो आपको पता है, ठीक है। और उसमें अपडेशन के लिए जो चार्जेस लिए जाएंगे उसमें ये सारी चीज़ें आपको करके दी जाती हैं, ठीक है, नाम, email ID, mobile number, address वगैरह, इनमें से कुछ चेंज करवाना है, अपडेट करवाना है, वो हो जाएगा आपके, ठीक है, सुंदर मुखड़े की यहाँ पे उसमें फ़ोटो ली जाएगी, ठीक है, बायोमेट्रिक अपडेशन लिए जाएंगे, आपके हाथों की उंगलियों की छाप ली जाएगी, ये सारी चीज़ें ली जाएंगी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र is the mutual agreement. Passport सेवा केंद्र जो है वो किसका आपसी समझौता है? DOP and central government, DOP and foreign service, DOP and ministry of external affairs या फिर ऑल ऑफ दी अबव। ठीक है, सुंदर मुखड़े का नाम सुन के बहुत खुश हो रहे हैं आप सभी, है ना। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा 209 का? क्या पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र जो है वो किसका आपसी समझौता है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डीओपी और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, ठीक है, विदेश मंत्रालय का और डाक विभाग का आपसी समझौता है जी। सही आंसर क्या आएगा आपके पास? सी आ जाएगा, ठीक है जी। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज की वीडियो का, but is the minimum chargeable weight in logistic logistic post में न्यूनतम प्रभार्य वजन जो है वो कितना है? 50 के जी, 20 के जी, 5 के जी या फिर कोई भी लिमिट नहीं है।
ठीक है, यहाँ पे वन स्टॉप सोल्यूशन भाई, हाँ मुझे भी लगता है बिजनेस पोस्ट होना चाहिए, क्रॉस चेक कर लेना, क्योंकि वन स्टॉप शो स्टॉप क्या हो जाएगा, वन स्टॉप सोल्यूशन यानी कि एक ही जगह पे सभी समाधान, तो वो बिजनेस पोस्ट में होते हैं, लॉजिस्टिक पोस्ट में नहीं होते हैं। वो वाला क्वेश्चन आप करेक्ट करेंगे जिसमें मैंने मैंने रिटेल पोस्ट बोला है, ठीक है, वो आप सही कर लेना। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा भाई, ग्रुप में दे दी जाएगी पीडीएफ भी। लॉजिस्टिक पोस्ट में जो मिनिमम चार्जेबल वेट है वो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टी के जी है। इसको ध्यान रखना, ये मिनिमम है, क्या कम से कम। अब कम से कम क्या है, अब मान लीजिए मैंने क्या करना है लॉजिस्टिक पोस्ट के माध्यम से, क्या है लॉजिस्टिक पोस्ट के माध्यम से कोई सामान भेजना है, क्योंकि इसमें पार्सल का सामान भेजना चाह भेजा जा सकता है। अब मैंने बीस के जी का पार्सल मान लीजिए भेजना है, अब 20 केजी का पार्सल भेजना है, लेकिन न्यूनतम चार्जेबल जो वेट है वो कितना है, 50 केजी है। अब यहाँ पे 50 केजी है तो इसका मतलब 20 किलोग्राम के लिए भी मुझे जो चार्जेस का भुगतान करना पड़ेगा वो कितना करना पड़ेगा, जो 50 केजी के लिए लिया जाएगा। और मैक्सिमम इसमें कोई भी लिमिट आपके पास नहीं है, ठीक है। तो बाकी हम देखें देखेंगे नहीं भाई, यहाँ पे तीन दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, इनको भी कवर करते हैं। क्या बोला गया, what is the full form of L T L. L T L की फुल फॉर्म क्या आ जाएगी, ठीक है, एल टी एल की फुल फॉर्म क्या आ जाएगी, ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, low truck load, less than less truck load, less than a truck load, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या है आपके पास आएगा जी, सही आंसर क्या आ जाएगा, less than a truck load, C option यहाँ पे करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, what is the maximum weight limit in logistic post. Maximum आएगा यहाँ पे, मैक्सिमम लिमिट क्या है लॉजिस्टिक पोस्ट में, पचास के जी, थर्टी फाइव के जी, फाइव के जी या फिर कोई भी लिमिट नहीं है। जय जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ठीक है, सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे डी आ जाएगा, ठीक है, मैक्सिमम कोई भी लिमिट नहीं है, मिनिमम जो है वो कितनी आ जाएगी, पचास के जी, हमने ऊपर ही किया। और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, sale of rakhi envelopes comes under which of the following service. Rakhi के लिफाफे जो है, ठीक है, वो किसके तहत आते हैं, ठीक है, उनकी बिक्री जो है किसके अंडर आ जाएगी, business post, logistic post, retail post या फिर डायरेक्ट पोस्ट। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, ठीक है, अब तो मुझे भी लगता है रिटेल पोस्ट और लॉजिस्टिक पोस्ट मुझे भी समझ नहीं आती है भाई। सही आंसर क्या आएगा, रिटेल पोस्ट आएगा। हमने ऊपर किया, रिटेल पोस्ट में क्या रहता है, third party product and services को बेचने का काम किया जाता है, किसी तीसरे पक्ष के उत्पाद और सेवाओं को बेचने का पोस्ट ऑफिस के द्वारा काम किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या आएगा आपके पास, सी आ जाएगा, ठीक है जी। ऑल इन वन जी भाई सब ग्रेट है, है ना, ऊपर वाले ने जिसको बनाया वो सभी ग्रेट हैं, ठीक है भाई। किसी का कोई कन्फ्यूज़न है, क्लास खत्म हो गई, आप छोड़ना चाहते हैं छोड़ सकते हैं, किसी का कोई कन्फ्यूज़न है वो पूछ सकते हैं, अगर मुझे आता हुआ तो मैं ज़रूर बता दूंगा, ठीक है।
ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। भाई किसी को कन्फ्यूज़न है कोई भी, ठीक है, कल हम पूरे टू हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे बैंकिंग वाले, पीएलआई वाले, ठीक है, बैंकिंग वाला मतलब उसमें पीएलआई भी आती है, ठीक है, और जितनी भी सर्विसेज हैं, महिला सम्मान वाली एक नई आई है उसके बारे में भी, ठीक है। हाँ, वन स्टॉप सोल्यूशन को आप सभी ठीक करेंगे। वन स्टॉप सोल्यूशन एक ही जगह पे आपको सारे समाधान मिल जाएंगे। वो किस में मिलते हैं? बिजनेस पोस्ट में, क्योंकि हमने किया कि बिजनेस पोस्ट में क्या रहता है, बिजनेस पोस्ट में आपकी जो है पोस्टिंग से लेके उसके वितरण तक सभी आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ठीक है, वो सभी आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ठीक है। तो कल वाली वीडियो, ठीक है, आप करेंगे, परसों हम कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि हमें भी एग्ज़ाम देना है, आपने भी जाना है, ठीक है, कुछ को बहुत दूर जाना पड़ता है एग्ज़ाम देने के लिए हमारी तरह, ठीक है। बाकी और किसी का कोई कन्फ्यूज़न है तो वो ज़रूर अभी इस चीज़ के बारे में पूछ सकता है। लॉजिस्टिक पोस्ट की डेफिनेशन क्या हो जाएगी? लॉजिस्टिक पोस्ट में क्या रहता है, कोई भी आप पार्सल का सामान भेजना चाहते हैं, ठीक है, पार्सल का सामान एक पार्सल या मल्टी पार्सल के रूप में आप इसको भेज सकते हैं लॉजिस्टिक पोस्ट में, ठीक है। जाते जाते बता जाओ ना प्लीज़। चंद्रा भाई जी क्या बताना है बता दीजिए, मैं बता के जाऊंगा, ठीक है भाई। कोई कन्फ्यूज़न है आप पूछ सकते हैं, बाकी क्लास ख़त्म हो चुकी है। डिवीज़न है भाई ऊना, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, ठीक है जी। तो चलिए, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। कोई कन्फ्यूज़न रहेगा आप WhatsApp पे या ग्रुप में मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।